लाशों को सीडिया बना कर ऊपर चड़ना गया बिना किसी को जाने समझे उनका दिल जीतना डिफिकल्ट है बट नौट इंपॉसिबल मैं कभी किसी से मिलने से पहले राय कायम नहीं करता है कभूसर अचानक दिद्डवन प्रक्ता है अर्गोश शेर बन के भाड़ी से लिए हलो नमस्कार आप सभी के स्वागत हैं बॉलिग्राथ स्टूडियोज में और मैं हूँ अनुश्काति आगी है प्रभास स्टार सलार पार्ट वान सीस्वायर 22 दिसम्बर को रिलीज होने के बाद सही बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड हो रही है इस फिल्म को रिलीज के पहले दिन सही दर्शुम का जबर्दस रिस्पॉंस मिला है और इसी के साथ सलार ने बॉक्स ऑफिस पर छप पर फार कमाएगी है दूसरी यहां तक की वोकिंग डेज में भी ये फिल्म अच्छा परफॉर्म कर रही है चलिए गया जानते हैं सलार ने रिलीज के छटे दिन कितने करोड का कलेक्शन क्या है मैं बता दे कि सलार प्रभास की कमबाग फिल्म साबित होई है इससे पहले आक्टर की कई फिल्म में बाग टु बाग फ्लॉप रही थी लेकिन सलार ने धुवाधार ओपनिंग की और फिल्म का ताबर तोड कमाई का सिलसिला जारी है दूस्तों क्राइम ट्रिलर इस फिल्म ने दर्शुम का दिल जीत लिया है और इसी के साथ सलार वीकिन पढ़ी नहीं बलकि वीक डेज में भी अच्छा कारोबार कर रही है दोस्तों इसी के साथ सलार की छै दिनों की कुल कमाई अब 297.40 करोड के हो गई है बही गरेलू बॉक्स आफिस पर भी कमाई के नहीं रिकार्ड बेहद आसानी से कायम कर सकी है सलार का जल्वा देश ही नहीं बलकि विदेशों में बिचाया हुआ है और ये फिल्म वर्ल्ड वाइड बॉक्स आफस पर खूब दमाल मचा रही है कभी-कभी लगता है कि अब उने हिच भगवाल है ग्लोबली फिल्म के कमाई की बात करें तो साकनिल की रिपोर्ट के मताबिक सलार ने रिलीज के पाँच दिनों में दुनिया भर में 428.90 करोड का कलेक्शन किया था महीं दोस्तों शटे दिन फिल्म में 500 करोड का आकरा भी चूलिया है सलार के डिरेक्शन के जिप फेम प्रशान दील ने किया है फिल्म में दोस्तों प्रभास के लावा प्रित्वी राज सुकुमारन, शृति हसन, टीनुवा आनंद, श्रीया रेदी, ईश्वरी राव और जक्री बाबुवू ने एहम रोल प्ले किया है ये फिल्म का अतनिक शहर खांसार पर आधारित है और दो दोस्तों पर केजरित है जो घटनाओं के दुर्भाग्यपूर्ण मोर के कारण कटर प्रतीजवन भी बन जाते है आपको इफ़म कैसे लगी है अब कॉमन सेक्शन में ज़रूर बिताएगा हमारी आज के राइत है मनीशा जैन आदीपुरुष और प्रित्वी राज्टू कुमारन की हाली में रिलीज हुई फिल्म सालार पार्ट वन सीस वायर सिनेमा घरों में रिलीज के पहले दिन से डंकी को तोड रही है इस फिल्म का क्रेज दर्शेगों के सिर चड़ कर बोल रहा है और इसी के साथ ये फिल्म जम कर नोट छाप रही है पैसा ही पैसा होगा चलिए यहां जानते हैं आदी पुरुष स्टारर फिल्म ने रिलीज के चौथे दिन कितने करोड का कलेक्शन किया है सेकनिल्क की एक वेबसाइट है उसके अर्ली ट्रेंड रिपोर्ट के मुताबिक सालार ने रिलीज के चौथे दिनी यानी मंडे को 42.50 करोड का कलेक्शन किया है इसी के साथ सालार ने रिलीज के चार दिनों में 251.60 करोड की कमाई कर ली है सिर्फ अपने देश में सालार देश ही नहीं पूरी दुनिया में घूम चुकी है और दाबड तोड कलेक्शन कर रही है क्यों हिला डाला ना इस फिल्म ने ग्लोबल बॉक्स आफिस पर महज 3 दिनों में 400 करोड रुपे का आंकड़ा पार कर लिया है और अभी भी मजबूत बनी हुई है एक अदम सालार की तरह मेकर्ज ने सोशल मीडिया पर अनाउंस्मेंट की है कि फिल्म ने रिलीस के 3 दिनों में 402 करोड रुपे की कमाई कर ली है वही दिसंबर को क्रिसमस पर पबलिक हॉलिडे होने की वज़ा से फिल्म के कलेक्शन में 4 दिन और ज्यादा इजाफा होने की उमीद है और कहा जा रहा है कि ये फिल्म क्रिसमस पर 4500 करोड का अंकड़ा पार कर जाएगी लेकिन मेरे को लग रहा है 500 कर जाएगी सालार पार्ट वन सीस फायर एक अक्शन से भरपूर ड्रामा है जिसे केजी एफ फेम प्रशांतिनी ने लिखा और निर्देशित किया है फिल्म से प्रभास और प्रित्वीराद सूकुमारन के अलावा शूती हसन जगपती बाबू, माइन गोपी, श्रीया रेड़ी और कई अन्ने कलाकार न एहम रोल प्ले किया है फिल्म के दूसरे भाग का नाम भी रिवील हो गया है सालार भागदो शौर्यांग पर्व के नाम से रिलीज होगी को ये भी बता देने चाहता हूं कि होंबेल फिल्म से ये मूवी 400 करोड रुपे के बजट में बनाई गई है आपको क्या लगता है फिल्म किस-किस फिल्म का रिकॉर्ड तोड़ने का कामियाबी हासिल कर पाएगी कमेंड बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज हालो नमस्कार आप सबीका स्वागत है बॉलिग्राद स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ हनुषका त्यागी फिल्म साहो से बॉलिवुड में डेब्यू करने वाले प्रभास लंबे समय से एक हिट फिल्म के लिए तरस रहे थे हैं सलार सी स्वायर पार्च वन रिलीज होते ही तहल का मचा डाला है और यह फिल्म इस साल के सारे दिहास रसने जा रही है हाला कि ओपनिंग के बात करें तो प्रभास की सलार अभी तक उनकी पिछले फिल्म बाहुबली के रिकॉर्ड नहीं दोड़ पाई है दोसों सलार ने तीन दिनों के भीतर ही 200 करोड का आकड़ा पार कर लिया है बता दे की करीब 500 करोड के बजट में बनी प्रभास की स्फर्म ने बॉक्स ओफस पर तहल का मचा दिया है साकनल की रिपोर्ट के मुताबिक इस फर्म ने तीसरे दिन 61.00 करोड रुपे की धमाकेदार कमाय की है इस तरह आसे तीन दिनों में फिल्म ने केवल इंडियन बॉक्स ओफस पर 208. करोड का कलेक्शन कर लिया वहीं तीन दिनों में आकडा करीब 315 करोड के पार हो चुका है केवल दो दिनों में इस फिल्म ने विदेश में करीब 70 करोड रुपे की कमाय कर डाली बिप्रभास के अब तक की शांदार फिल्मों में बाहु बली 2 ने हिंदी में 510.99 करोड साहू ने 145.67 करोड बाहु बली ने 118.5 करोड और रादिशाम ने 19.36 करोड की कमाय की थी दोस्तों अब आपको क्या लगता है सलार कितने रिकॉर्ड्स तोड़ेगी कॉमें सेक्शन में जबरू बताएगा मारी आज की राइटर है मनीशा जैन वैसे प्रभास की अपकमिंग फल्म जिसे प्रशान सिनेमार्टिक इन्यूवर्स ने बनाया है उसकी रिलीस का काउंट आउन शुरू हो चुका है और सालार अब सच में फल्म बाहु बली को भी टक्कर देने वाली है या टक्कर दे चुकी है अब किस तरह तक्कर दे चुकी है यह तो परदे पर फल्म देने के बाद ही हमें मालूम चलपाएगा पर इस टक्कर की पीछे का रिजन है फल्म का एक्सपेंसिब और बढ़िया सालार का सेट इंडिया सिनेमा का लाजस सेट कहलाया जाता है जो कि रामोजी पंसिटी में एक और रामोजी पंसिटी डवलब करके बनाया गया है इसने तो के एजी अप चाप्टर डू को भी पीछे जोड़ दिया है दूसरी बात यह है कि सर्फ 5% CGI कर इस्तिमाल किया गया है और 95% प्राक्टिकल सेट डिजाइन देखने को मिलेंगे मतलब रियर लोकेशन पर शूटे जहां वीएफेक्स का इस्तिवाल नहीं हुआ है अगर बाहु बली को सालार से इस बात को लेकर हम कंपेर करते हैं तो डेपिनेटली बाहु बली में कई सारे वीएफेक्स का इस्त सब्सक्राइब को मार का हाथ है तो वही सिनमाटोग्राफर है भुण गौड़ा जो के जिए सिरीज के साथ दे जुट चुके थे उन्होंने इस बात को क्लियर कर दिया था कि सालार के जिए बाहु बली को पहले ही पीछे छोड़ चुकी है पैसे आपकी नजर में कौन मारे होगी अब यहां प्रभास के साथ साथ शरुखान की डंकी की बात हो रही है वैसे डंकी हो या पर सालार दोनों ही फल्मों के लिए बहुत बढ़ा चालेंज होने बाला है ओपनिंग दे पर जैसे कि प्रभास की आदी पुरुष भी ओपनिंग डे पर रिकॉर्ट बना चु बढ़िया नंबर्स कमाएगी जिसका फाइद डंकी को तो नहीं हो सकता पर एक ऐसा ओब्जर्विशन निकल कर आया है कि डारेक्टर प्रशाद में जिन्होंने सालार बनाई है और की केजी अपन को पंजाब से बहुत बढ़िया फाइदा हुआ था पर सालार को लेकर फॉ प्रभाशा में डब नहीं होगी तो उसका फाइदा यहां पर प्रभास्त को हो जाएगा यानिकी सालार को होगा पर तर भी ओपनिंग डेपर या पर ओपनिंग विकेंड पर इन दोनों फर्मों को थोड़ा से स्ट्वगल करना पड़ेगा लेट सी कि क्या होता है तलहाल आ हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है बॉलिगराद स्टूरियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का त्यागी अब सलार को आने में कुछी दिन बचे हैं और हाल ही में सलार में एहम रोल प्ले करने वाले पृत्वी राथ सुकुमार ने अपने किरदार वर्दमान के बारे में एक इंटिवि में बात की है दोस्तों जब उनसे पूछा गया कि ट्रेलर देखने के बारे सक कहा जा सकता है कि वर्दमान का के इंटेंस होने वाला है तो क्या वर्दमान इंटेंस है? और सलार फिल्म ही वर्दमान और प्रभास के देवा की चारक्टर के बीच ही फ्रेंशिप पार्ट के बेस्ट है दोस्तों साथ ही उन्होंने कहा कि कि जिब 2 की शूटिंग दरान प्रशान दे उन्होंने सलार की स्क्रिप्ट सुनाई थी और जब उन्होंने खुद को आज वर्धा इमाजन किया तो वह उनके पॉफेक्ट लगे दोस्तों और साथ ही एक काफी अच्छी स्क्रिप्ट थी जो उन्होंने काफी वक्त के बाद सुनी साथ ही प्रश्रान के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि उनका एक फिल्म का हिस्सा बनना काफी सही पैसला था क्योंकि प्रश्रान देक ऐसे डिरेक्टर है जो पूरा का पूरा शॉट ही बदल सकते हैं और अगर उन्हें ऐसा लगा कि आपका इंपुट सही है और वो दोस्तों आपको हमेशा ही इंक्ल्यूटर फील कराते हैं और यह बात उनके लिए काफी एहम थी उनके साथ दोस्तों जब पृत्वी से पूछा गया कि फिल्म में वर्दा और देवा काफी अच्छ दोस्त है लेकिन क्या आप ऑफ सेट उनका और प्रभास का इक्वेशन ऐसा ही है तब दोस्तों उनने कहा कि यह impossible है कि आप प्रभास को जानो और उनके दोस्त ना बनो आगे उनने कहा कि उनके काफी कम दोस्त है और प्रभास उनमें से एक है जिनके साथ वो constantly in touch रहते हैं और उनके messages पर बात भी होती है उनका मानना है कि प्रभास के पास दूसरों के खुशी में खुश होने का एक gift है वो जब भी set पर होते हैं अपने आस पास सभी को comfortable feel कराने की कोशिश करते हैं सब के साथ खाना खाते हैं और उनके साथ काम करने के बाद उनके समझ में आ गया कि लोग उन्हें darling क्यों कहते है वो सच में एक darling है और down to earth है और दूसरे पहली बार नहीं है कि प्रभास के किसी co-star ने उनकी तारीव की है हमारी darling है ही ऐसे कि किसी को भी दोस्तों उनके साथ काम करना अच्छा ही लगता है इसके साथ ही जब पृत्वी से ये पूछा गया कि सलार को लेकर जो अभी तक जो अच्छा ड्रामा भी देखने को मिलने वाला है और उनके लिए perfect और एक great cinematic experience होने वाला है साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि सलार का part 2 भी इसी level का है अब पृत्वी राच्छू कुमार उनकी बातों से तो यही लग रहा है कि वो अपने इस film को लेकर काफी confident है अब देखन पर होगा कि उनकी अप्रभास की जोड़ी क्या कमाल दिखाती है आपका स्किबर के गहना है comment section में जरूर बताएगा हमारी आज की रहिचर है मनीशा विधान एक गैन में बरबन्दा हरुआ नहीं है विडूर सुम्जा क्या है सालार फिल्म के flop होने के chances वई सालार का ये पहला पार्ट जिससे सीजफायर नाम दिया गया है उसमें किसी जंग की शुरुवात होकर रुखने की खबर है और जिस तरह से जब टीजर में सालार को इंट्रोड्यूस किया गया और जुरासिक पार का mention किया गया तब व से रौकी भाई के opposite दिखाया है वो भी interesting है जिससे हमें एक बात तो दावे के साथ कह सकते हैं कि ये दोनों अगर एक साथ टीम में काम करेंगे तो डेड़ पूल और स्पाइडर मैन वाली ही feeling आने वाली है साथ ही यहां सोचने वाली बात तो ये भी है कि इतने सारे सालार प हिस्सा ही ना हो लेकिन हाली में दिपावनी पर रिलीज हुई Tiger 3 में जिस तरह से SRK के पठान के किरदार के साथ साथ रितिक रोशन के मेजर कबीर के किरदार की entry हुई उसे देखकर तो ऐसा लगता है कि Spy Universe पूरी तरह से एक Universe से concept को follow कर रहा है और अपनी फिल्मों को interconnect करके अपने किरदारों के बीच connection establish कर रहा है जिससे आगे चलकर Spy Universe के पास movie ideas की कमी ना हो जिसे Hollywood के हर movie universe में unlimited parts आते ही रहते हैं और ऐसे ही अगर प्रशान तिनील को अपना एक universe create करना है तो कैसे भी करके उन्हें Rocky और सालार का connection दिखाना होगा फिर वो Captain America और Iron Man के बीच हुई Civil War क की तरह भी हो सकता है या फिर Avengers The Age of Ultron की तरह भी हो सकता है या तो वो आपस में लड़ेंगे या फिर वो एक similar anime के खिलाफ लड़ेंगे लेकिन दोनों का एक screen पनाना जरूरी है साथ ही अगर हम प्रभास के किरदार को Rocky भाई के जैसा मानते हैं तो जगपती बाबु का किरद और गरुडा में एक similarity भी है जो हैं दोनों के serious expression और साथ ही कालाटी का जो गरुडा लगाता था वही प्रित्वी राज के किरदार ने भी लगाया है और इन दुनों के बीच एक काफी तगड़ा connection भी निकल कर आने वाला है तो आपके क्या विचार है सालार का KGF के साथ connection हो बताएं और देखते रहे हमारे चानल बॉलिग्राथ स्टूडियोज तो हमारे प्यारी ओडियन्स डंकी का टीजर देखा की नहीं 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 कि इस वीडियो में हम सालार को लेकर ही बात करने वाले पर क्या है कि आजकर सालार और डंकी हम साथ साथ है वाला काना काकर एक साथ चर्चा में रहते हैं इसलिए पूचा मैंने खैर प्रभास की साला डिसंबर में रूलीस होने वाली है और अब नवम्बर में तो शुरू हो चुका है जिसके चलते मेकर्स कुछ कुछ marketing strategies अपनाने वाले हैं, कुछ बढ़ना प्लान करने वाले हैं, वैसे सालार के makers के दिमाग में क्या चल रहा है ये बस वही जाने, पर ऐसा कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में एक गाना हमें देखने को मिलेगा, वैसे ये भी कहा जा रहा था कि प्रभास एक special song नवंबर में shoot करने वाले हैं, उसके साथ कुछ posters भी सामने आएंगे और जिसमें 6-7 posters हो सकते हैं, वैसे प्रभास की जनन दिन पर आया poster फैंस को नाराज करके चला गया था, पर अब ऐसा ना हूँ, वैसे फिर्म की कास्ट में से किसी ने एक इंटरव्यू के वक्त कहा था कि नवंबर महिने में सालार की टीम सर्फ प्रमोशन पर ही ध्यान दे सकते हैं, पूरा महिना सर्फ और सर्फ प्रमोशन, अब ये डंकी की बज़ा से है, या अगर ये clash ना भी होता, तब भी यही strategy अपनाई जाती, ये तो वही जाने हैं, वैसे पहले ये भी बताया गया था कि दोट फिर्लस भी आ सकते हैं, पर उसके बारे में अभी तक कुछ कनपम नह ही हैं, इनके plans change होते रहते हैं, एक thriller प्रभास को जरम दिन पर लाया जाने वाला था और दूसर नमंबर में, पर अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, जब पलम 28 सितंबर को release होने वाली थी, उस वक्त ये कहा जा रहा था कि जैसे ही teaser release हुआ, जिसमें हमें KGF vibes आ रही थ है कि आगे चलकर promotion में, डार्क्टर प्रशान नील ऐसे से राजा मौली को भी grand promotion में involve कर सकते हैं, और बहुत बड़ा marketing campaign भी चलाया जा सकता है, वैसे सालार के makers अपने product को लेकर कापी ज़्यादा confident दजर आ रहे हैं, पर वो promotions में कमी तो नहीं रखेंगे, क्योंकि सामें डंक पॉब्लिक event भी कर सकते हैं, ठ्रिल को किसी खास दिन पर भी ला सकते हैं, पर इस पर मोहर लगना भी बाकी है मेरे दोस्त, so let's wait कि ये कौन सा बॉंग फोरने वाले हैं, जिससे नवंबर में दिवाली के साथ साथ एक और बढ़िया धमाका हो जाए, तलहाल आपको क्या लगी को तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलियेगा, आज के लिए वस अतना ही, मैं प्रवगती मिलूंगे आपसे नेक्स वीडियो में सेव रहिए, मुस्कुराते रहिए, बाव बाई वैसे दोस्तों देखा चाहे तो साल 2020 खुद को बहुत खुश नसीब मानना होगा, क्योंकि इस साल को पता नहीं कितनी बढ़िया बढ़िया पलों के दर्शन हुए हैं, जसमें पठान है, जवान है, गदर्डू है, लियो है और अब टाइगर ट्री है, और अभी तो स्ट् नियुक्त वाग बाकी है, जसमें आती है प्रभास की सालार, शारोख खान की डंकी और रुणवीर कपूर की आनिमल वैसे इसमें से गदर्टू और डंकी को छोड़ दे तो बाग की सारी फिल्म अब आप कहेंगे इससे लिए तो दूसरा option भी दिया गया है अगर सालार नहीं देखनी तो डंकी देख लो पर नहीं अभी तो हम बात सालार की कर रहे हैं तो उसी की करते हैं और सालार में कूट कूट कर action sequences भरे पड़े हैं 750 वहिकल के साथ action sequences शूट किये गये हैं इतना ही क्यों? 20 मिनट का एक ऐसा action sequence भी है जो समुंदर में देखने को मिलेगा और डार्क सेंट्रिक टीम के सालार बनाई जा रही है तो उसका impact काफी powerful होता है पर करिये ऐसा नहीं हो जाए कि इस चकर में हमें action को overdose मिल जाए दरसल खलापती की new box office पर अच्छे आकड़े खटे कर रही है पर इसके second half को लेकर कुछ reactions ऐसे भी आयते हैं कि second half में बहुत fight sequence दिखाने से लोग तंग आ गया है बोर हो गया है अगर हम tiger tree की बात करें तो सल्मान खान के पर जल्बा तो दिखा रही है पर इसमें भी बहुती जादा action है और ऐसे ऐसे action sequences है जो हम imagine भी नहीं कर सकते हैं हमारे imagination से को सोदू है और कहीं कहीं पर तो ये ठीक से execute भी नहीं किया गया है पर इससे होता ये ना कि कभी कभी storyline को ध हखका पहुचाता है अगर ठीक से balance बना कर ना रखे तो उपर इसमें violence भी होगा और अगर रंबीत के आनमप हम देखे तो उसमें भी action है ड्रामा है और violence भाई कुड़ कर है और दोनों फिर्मों के directors इसकी guarantee देते हैं कि हमारी इतल में most violent फिर्मे होगी तो सोचिए कि violence के माम commitment हो सकती है जो कि प्रभास की फिल्म के लिए बहुत महंगी पड़ सकती है अभी कहीं कहीं जगह पर नौर्थ में specially action फिल्मों को extraordinary response में नहीं मिल पा रहा है तो ऐसी situation में audience की expectation को fulfill करने का बहुत बड़ा का सालाल को करना पड़ेगा पर दूसरी बात यह है कि चिता करने की ज जैसे director है जो content के मामले में compromise करके सर्फ action को overdose नहीं दे सकते क्योंकि catch up example तो हमाई सामने है ही ऐसे मिसालार में action sequences को overdose नहीं होगा बलकि सही balance दिखाई देगा तलहाल आपका इस पर क्या कहना है हमें comments में सरूर बताए साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like और share क करें आज के लिए बस इतना ही मैं प्रवती मिलूंगे आप से नेक्स्ट वीडियो में सेफ रहिए मुस्कुराते रहिए बाव बाई आज जो डारेक्टर्स इन दो बातों को ध्यार में रखकर कुई फ़म बनाते हैं कि कंटेंडेंस केंग और और ओडियेंस भगवान है हमारी जज है उन्हीं की फ़मों को 500-1000 करोर क्लब में खेलने का मौका मिलता है और जो ये बात ध्यार में नहीं रखते हो उनकी बहास प सालार में प्रभाश कर सितार्डम है डारेक्टर प्रशान दी का डारेक्षन है पर आप स्टोरी भी तो देखोगे न ये स्टोरी तो होती है जो हमें तीन घंटे में तर अपने का डम रखती है तो यह सब कहने की वज़ा यह है कि प्रभास ने हैविक बनाई थी वह भी फ्लॉफल मोगी जिसकी वज़ा थी बहुत भी बखवा स्टोरी लाइन अब वो तीन पल में आपको पता ही होंगी साहो राधेश्याम और आधिपुरुष पर सालार में प्रभास ऐसी गलती दोराना नहीं चाहते हैं और नहीं कोई और उनका माइंडसेट है कि अब ऐसा करना है कि बस अच्छा काम करना है अच्छी स्कृट अच्छी डाइटर इस इक्वल टू हजार करोर अब प्रशाद दील जो कि एजियाथ यूनिवर्स में सालार बना रहे हैं तो उसकी वज़ा से डणने की कोई जर्वत नहीं है क्योंकि स्टूरी लाइन दमदार होगी और यही देखते भी प्रभास निस्पन को साइन किया है अब कंटेंट इस गिंग तो है ही पर शारुप खान जो फिल्मों के गिंग है उनकी भी प्रभास के सामने है और आपको पता है ना कि डंगी की डार्टर राजकुमार हीरानी ने 2021 में मल्टिपल ड्राफ बनायते ताकि फिल्म के सकेंड आपको मजबूत बना सकें उन्होंने सकेंड आपके लिए पता नहीं कितनी बार उसे रिराइट किया होगा अपने राइटर स्टीम के साथ क्योंकि एक बार स्टोरी पक्की बन गई तो फिल्म का आधा सक्सेस तो वहीं परफिक्स होता है तो अब गैस रियानी की फिल्म को तकर दे रहे हैं जो स्टोरी में वहीं कॉम्प्रिमाइज नहीं करते जिनकी स्टोरी फिल्म को परफिक्स बना देती है तो ऐसे मामले में सालार की स्टोरी भी उसी तरह की होनी चाहिए वैसे ये बात तो है कि अब स्ट प्रभास क्या इस बार हमारे उमीदों पर खड़े उतर पाएंगे या पर नहीं हमें कॉमेंट्स में ज़रूर बता है आज के लिए वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और श्चेर करें आज के लिए बस उतारी वाप्रोमे की विप्रिया आप से नेक्स्ट वीओ ने से विए विए बस उतारी बाते बनीए बाए बाए हम इस क्रिस्मस पर भारती सिनेमा की तिहास के सबसे बड़ी क्लाश में से एक को देहने की तयार है जे हैं हम बात करें बॉक्स ओफस पर डंकी वोसे सालार के हाई वोल्टेज क्लाश की जहां दोनों पर्मों के राक्टर्स फैंस को ज़्यादा से यदा अपनी तरफ अट्राक करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं वही प्रभास यानि कि सालार का गेजिय अप स्टार यश्ट के किरदार रॉकी भाई के साथ कनेक्शन पूरे के पूरे क्लाश को सालार की तरफ जारा जुकाता है साती हमें ये भी नहीं कह सकते कि ये एक अफवा है क्योंकि KJP Universe के डाय हाट फैंस ने हमारे सामने ऐसी कई सारी थियोरीज रगती है जिन्हें देखकर तो ऐसा ही लगता है कि KJP और सालार एक दूसरे से डारेक्ट कनेक्टेड है इन सभी थियोरीज में से मेरी सबसे पेवरेट थियोरी है सालार का रौकी भाई को बचाना लेकिन फर्मान बनकर नहीं हम यहां ऐसी थियोरी की बात कर रहे हैं जिसके हिसाब से सालार को रौकी भाई को पकड़ने का कॉंट्राक दिया गया है और वो contract उसे अफरीकी गूल स्मगलर ने दिया है जिसे रोकी का उसके देश में आकर उस पर राज करना ज़रा भी पसंद नहीं आया और साथी रोकी ने 16 मुलकों में जो क्राइम्स किये हैं उसके बाद उसके दुश्मन भी काफी साधा बढ़ गए हैं और उसका तबसे बड़ा दुश्मन है यह अफरीकी स्मगलर क्योंकि उसे रोकी और इनायद खलील दोनों ने ही धोका दिया है रोकी भाई की डारेक्ट डील रोकी की डारेक्ट डील तो आपको यादी होगी जिसका जखर केजी अपटू में हुआ था और उसे डील को पूरी करने की चकर में उसने अपने दुश्मनों की संग्या पढ़ा दी औरब इस अंडरबर्ड के डॉन ने अपने लेप्ट हैंड मैन यानि की सालार को रोकी को माड़ने का कॉंट्राइक्ड डे लेकिन जब सालार केज अप में आता है तो वो देखता है कि रोकी उड़ चुका है और जब रोकी की बारे में सुनता है तो उसे रोकी सब्सक्राइब करें इतनी सिंपल भी नहीं नहीं फिर पहले रोकी और सालार के बीच राइट हो गी और फिर वह दोनों एक होंगे यह थियोरी बाग की सबी थियोरी से लग है और लॉजिकल भी है इसलिए मेरे हिसाब से हम ऐसा आपको सालार में देखना एक्सपेक्ट कर सकते हैं तो इस पर आत्वा क्या कहना है हमें कॉमेंक्स में सवरूर बताए साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करे आज के लिए बस इतना ही मैं अप्रोवत ही विलूँगी आपसे नेक्स वीडियो में सेट पहिए उस पर आते पहिए बाग आए कौन सी फोटो लीग हुई प्रभास की? हलो एक बार फिर साब सभी का स्वागत है बोलिगराद स्टूडियो में और मैं हूँ आपके साथ हनुश्का त्यागी सलार एक अपकमिंग इंडियन आक्शन फिल्म है जो दोचाते ही इसमें रिलीज होगी और इस फिल्म के डिरेक्टर प्रशान दिये हैं जिनके बारे में पूरी दुनिया जानती है और इसी के साथ वो अपने पूरे इंडिया के वन अफ दा फेमस डिरेक्टर के लस्ट में भी शामिल हो गए है प्रसान नीली केजिफ चाप्टर वान और केजिफ चाप्टर टू डिरेक्टर करी हैं जो अल्रड़ी वर्ल्ड फेमस मूवीज बन चुकी है सलार मूवी होमेबल फिल्म्स प्रडॉक्शन हाउस के अंडर ही प्रडूस हो रही है जिसके प्रडूसर है विचे केजिफ की फ्रेंचाइजे भी होमेबल फिल्म्स के अंडर ही प्रडूस हुई है सलार मूवी की में स्टार है प्रभास और इनको पूरी दुनिया जानती है क्योंकि इनोंने ससाज मौली की फिल्म बाहु बली में काम किया है और बाहु बली टू दे कंक्लूजन इंडियन सिनिमा की सेकिंड हाइस ग्रॉसिंग फिल्म है और इनकी आक्टिंग उस फिल्म में लोगों को काफी पसंद भी आई थी प्रभास ने भी रीसिंटी एक फिल्म करी है जो आमजन प्राइम वीडियो पर है जिसका नाम है रादे शाम और इस मूवी के अलावा भी इनोंने बहुत सारी मूवीज करी है जैसे मिर्ची, साहो और रिबेन इस फिल्म में प्रभास के साथ और भी टालेंटी डाक्टर्स काम कर रहे हैं जैसे पृत्वी राद सुकुमारन, शृति हसन और जगपती पावू शृति हसन ने बॉलिवर्ट फिल्म में काफी काम किया है जैसे लग जिसमें संजित दद्भी थे और रमाय वस्तवया भी और साथी शृति हसन के फादर को सबी जानते हैं कि वो कितने महाना आक्टर है पृत्वी राद सुकुमारन, शृति हम से तेलगो फिल्म इंडास्टी में 12 साल बाद एंटर करेंगे और उन्हें देखने के लिए उनके फाल्स बहुत जाब एक्साइडिट है उनकी लास्ट फिल्म टेलगो इंडास्टी में पुलिस पुलिस थी जो 2010 में रिलीज हुए थी तो चली दोस्तो अब थोड़ी सी और चीज़े जान लेते हैं इस फिल्म के बारे में सलार फर्म की शूटिंग ऐसा बताया जा रहा है कि आक्टुबर और निवेंबर के तक ख़तम हो जाएगी त्योंकि उसके बाद फर्मेकर्स फिर से बिजी होंगे केजिए चाप्टर 3 की शूटिंग के लिए बट अभी इस मांच सलार फर्म की शूटिंग नहीं हो रही है क्योंकि अभी कुछ टाइम पहले फर्म के में आक्टर प्रभास की नी सर्जरी हुई थी जिसकी वज़ासे उनकी फिजीकल फिटनेस पर अफेट हुआ है और उनका वेट बढ़ गया है प्रभास सलार फर्म की शूटिंग जूट में स्टार्ट करने वाले हैं सोशल मीडिया पर सलार फर्म की एक फोटो लीग हो गई थी जिसमें प्रभास सूट में खड़े हुए हैं और फर्म मेकर्स बहुत कंसर्ण थे इस चीज़ को लेकर क्योंकि एक सर्प्राइज एलिमेंट वो जो चाहते हैं कि ओडिन्स को मिले वो नहीं मिलेगा अगर ऐसी फोटो लीग हो जाएंगी तो फान्स को प्रभास की एलिग फोटो बहुत जादा पसंद आई है और वस फोटो को देखके फान्स और भी जादा एक्साइटिड है इस फिर्म के लिए अभी तक सलार फिर्म से कोई भी ओफिचल निउस नहीं आई है जिसके वज़ा से फान्स काफी फ्रस्टेटिड है क्योंकि फिर्म के डिरेक्टर प्रशान नील ने प्रॉमिस किया था फान्स को कि में मंत में फिर्म के बारे में कोई ना कोई डीटेल वो शेर जरूर सलार शूटिंग के पहले प्रभास प्रजेक्ट के फिर्म की भी शूटिंग करेंगे जिसमें वो अमिताब बच्चन, तिपिक पदुकोन और दिशापटने के साथ दिखाए प्रभास की अल्रडी एक फिर्म एक हजार करोड से जादा उर्न कर चुकी है और साथ ही प्रशा प्रभास पूरा ही ट्राए कर रहे हैं कि फांस को उन्हें के लिए फिर्म पसंदा है हो सकता है किस फिर्म में हमें के इजर कर यश भी दिखाई दे क्योंकि फिर्म के प्रेडीूसर विजशर बांट टोगे इन फिर्म को और जू कबनाने का जो कि व因为 पॉपिलर है थाइब प्रशान नील कैसा होगा प्रभास कलो कि इस फिल्म में नमस्कार एक बार प्रसाब सभी का स्वागत है बॉलिग्राद स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का त्यागी बान गया स्टार प्रभास बहुत जल्द अपकमिंग आक्शन चलो सलार की करने के लिए वीडियो में देखा जा सकता है कि प्रशान नील आर्ट डिरेक्टर शिवा कुमार को कुछ एक्स्प्लेइन कर रहे हैं वीडियो शेयर करते हुए उन्होंने लिखा प्रभास के अलावा सलार फिल्म में शृति हसन, पृत्वी रादसू कुमारन, जगपती बाबू, मदू गुरू सुआमी और ईश्वरी राउ हैं इस फिल्म में प्रभास एक डाइनमिक रोल में दिखने वाले हैं और शृति हसन इस फिल्म की फीमेल लीग कास्ट हैं ये फिल्म तेलगू तमिल मलियालम और हिंदी लांगवेज में बी रिलीज होगी और मेकर्स इस फिल्म को दोज़ा तेविस तक रिलीज करेंगे इस फिल्म के टेकनिकल क्रिव में सिनमाटिव ग्राफर भुवन गौडा और फिल्म डिरेक्टर रवी बस्रूल हैं इस फर्म का प्रडाक्शन भी वही प्रडाक्शन हाउस कर रहा है जिसने केजिव को प्रिड्यूस किया था यानि की हुमेबल फर्म्स। जिस तरह से इस फर्म का बजट बताया जा रहा है ऐसा लग रहा है कि ये फर्म भी केजिव की तरह All India Cinema हिट होने वाली है। हाल ही में फर्म का पोस्ट रिलीज हुआ है जिसमें प्रभास को काफी एस्थेतिक लुक में देखा जा सकता है। प्रशांद इस समय एक टेलेकू फर्म बगीरा पर काम कर रही है जो इसी साल रिलीज होने वाली है। प्रशांत इस फिल्म में राइटिंग आन स्क्रीन प्ले का रोल प्ले कर रही है, जो काफ इम्पॉटेंट है इन के लिए। प्रभास के लिए प्रजेक्ट भी काफी इंपोर्टेंट है बिकॉज उनकी लास्ट फिल्म रादेशाम इतना टाइम पैक्ट नहीं कर पाई थी जिस प्रकार की उनकी फान पॉलोइंग है ऐसे में दोस्तों देखना होगा कि सलार कैसे इंपाक्ट करने वाली है इंडियन सिनिमा पर सूपरस्टार यश के बाद प्रशान ने पर भास पर दाव लगाया है तो कुछ सोच कर तो लगाया होगा क्योंकि वो और टाइम ब्लॉगबस्टर फिल्म बाहु बली सीरीज के सूपरस्टार्स हैं ऐसे में फिल्म को भी ब्लॉगबस्टर बनाने की पूरी कोशिश की जाएगी आशा करते हैं आपको हमारी आच्छी वीडियो जरूर पसंद आई होगी अगर प्रसंद आई है तो प्लीज को लाइक और शेयर करना बिल्कुल न भूले हम फिर हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ में तो आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहे बॉलिग्राद स्टूडियो जिनके बारे में पूरी दुनिया जानती है और इसी के साथ व और केजीव चाप्ले 2 डिरेक करी है जो जो ओल्री वर्ल्ड फेमेस मूवी बन चुकी है सलार मुवी होमीबल फर्ण्फस प्रडाक्ष्ण हाउस के अंडर ही प्रेडियोस हो रही है जिसके प्रडियोसर है video केजिव के फ्रेंचाइजे भी होमेबल फिल्म के अंडर ही प्रिडियूस हुई है सिलार मुवी में में स्टार हैं प्रभास और इनको आप पूरी दुनिया जानती है क्योंकि इन्होंने ऐसे स्राजमॉली की फिल्म बाहू बली में काम किया था और बाहू बली टू दे किंक् प्रभास के साथ साथ और बी टालेंटीड आक्टर्स काम कर रही है जैसे प्रित्वी राट्सू कुमारन श्रतीहसन और जगपती बावू श्रतीहसन ने बॉल्लीवट फिल्म में भी काम किया है जैसे लक जिसमें संजद अद्बी थे और रमाय वस्तवया भी और साथ ही श 2010 में रिलीज हुई थी चले दोसा और चीज़े बताते हैं आपको इस फम के बारे में बाहु बली टू के जिए चापके टू और ट्रिपल र के बाद वाद साओ इंडास्टी को बहुत जादा चोहने लगे है और जब से लोगों को पता लगा है कि बाहु बली के स्टार और के जिए फ्रिंचाइजी के डिरेक्टर साथ ही काम कर रही है तब से लोग सिलार फर्म को लेकर बहुत जाद एक्साइड़ हैं बट रीसिंटली ही किसी एक फैन ने ठ्रेटनिंग नोट लिखा और उसमें मेंशन किया कि सलार फर्म को लेकर कोई अपडेट नहीं आ रहा है से और ना कोई ग्लिम्स आ रही है और अगर कुछ टाइम में अपडेट नहीं आती है तो वो फैन अपनी जान दे देंगे सोचल मीडिया पर यह नोट वाइरल हो गया है सलार फिर्म के डिरेक्टर प्रिशान नील ने कुछ टाइम पहले फैन्स को प्रॉमिस किया था कि वह प्रॉमिस को पूरा नहीं कर पाए और एक महीने से ज्यादा हो गया जिसको लेकर फैन्स नाखुश है फैन्स में अपने इस लेटर में यह भी लिखा है कि पहले भी यह हो रहा था कि रादेशाब मुवी के टाइम पर और अब यह फिर से हो रहा है प्रभास की इंजरी के पहले से जिसकी वज़ा से मेकर्स खुड टेंशन में हैं दोस्तों स्कान ने यह भी मेंशन किया है कि अगर सलार फिर्म का टीजर नहीं रिलीज होता इस मन्त तो अपनी जान दे देगा सलार फिर्म का टीजर रिलीज हो चुका है और फांस को बहुत ज़दा पसंद भी आ इस आक्शन पाक फिर्म को लेकर फांस सूपर एक्साइटेड है इस फिर्म की चीजे बहुत जादा देले इसलिए भी हो रही है क्योंकि प्रभास खुद काफी मुवीज को लेकर बिजी है जैसे प्रजेक्ट के और अधी पुरुष और साथी प्रशान नील बी अपने ने प्रशान नील जिनके बारे में अब पूरी दुनिया जानती और इसी के साथ वो पूरे इंदिया के वन आफ दे फेमस डारेक्टर्स के लिस्ट में आ गए है प्रशान नील ने केजएफ चाप्टर वन और केजएफ चाप्टर टू डारेक्ट करी है जो अल्रेड़ी वोल्ल्ड फेमस बन चुकी है एस फिल्म में में इंग स्टार्ट प्रभास है और उनके साथ इस फिल्म में शृति हसन भी दिखेंगी प्रभास ने अभी रिसेंटली एक फिल्म करी है जो Amazon Prime वीडियो पर ही है जिसका नाम है रादेश श्याम और इस मूवी के अलावा भी इन्हों ने बहुत मूवीज करी है जैसे मिर्ची, शाहो और रिबेल बाहुबली 2, KGF Chapter 2 and Triple R के बाद फैंस साउथ इंडस्ट्री को बहुत ज्यादा चाहने लगे हैं और जब से लोगों को पता चला है कि बाहुबली के स्टार और केज़े फ्रेंचाइजी के डारेक्टर साथ ही काम कर रहे हैं तब से लोग Salar फिल्म को लेकर बहुत excited है सालार next year release होने वाली है और साथ में इस फिल्म से compete करने वाली बहुत सारी फिल्म होने वाली है सबसे main जो चीज है वो ये है कि सालार मूवी के competition में शारू खान के फिल्म पठान होने वाली है पठान फिल्म में काफी फेमस आक्टर्स होने वाले हैं बॉलिवुड के जैसे जॉन अब्राहिम और दपेका पाड़कोन शारुख खान में लीड है इस मूवी के और इसमें शारुख खान का रोल बहुत इंट्रस्टिंग रहा है पठान मूवी के बारे में एक और चीज जो पता चली है वो है कि इस मूवी में जॉन अब्राहिम का रोल कुछ ऐसा है कि वो सिर्फ पैसो के लिए काम करते हैं उनकी कोई भी नाशनालिटी नहीं है और सिर्फ पैसो के लिए ही काम करते हैं मुवी में वो रश्यन माफियास के लिए काम करते हैं और इंडिया में कोवर्ट गन राकेट रन कर रहे हैं पठान मुवी के बारे में ये पता चला है कि इविंचुली जॉन एपराहिम की एसार की और दिपिका पाडुकोन से लड़ाई भी हो गई है शारुक खान और दिपिका पाडुकोन मिशन पर होते हैं इस राकेट को बर्स्ट करने के लिए ऐसा बताया जा रहा है कि इस मुवी में सलमान खान बहुत कम सीन्स के लिए दिखेंगे टाइगर के रोल करते हुए उनका क्यारक्टर शारुक खान को रश्यन माफिया से बचाने का है एसार के पूरे वर्ल्ड में वन आफ दा हाइस्ट पेड आक्टर्स में से एक है उनकी मुवी जो होती है ज्यादातर हिट ही होती है शारुक खान खुद में ही बॉलिवुड का एक बहुत बड़ा नाम है हम सबने शारुक खान की मुवीज देखी हुई है और मुवीज को देखते ही समझ जाता है कि मुवी का बजट काफी ज्यादा है क्योंकि आखिर वो फिल्म है तो शारुक खान की ही रिपोर्ट के थ्रू पता चला है कि पठान मुवी के लिए शारुक खान ने एक सो करोड लिया है जो उन्हें इंडिया का हाइस्ट पेड आक्टर बनाता है एसार के इस मुवी में एक न्यू लुक के साथ दिखाई देंगे और साथ ही उनका लुक भी इस फिल्म के लिए बहुत इंटेंस है एसार के के अलावा भी जॉन इब्राहिम ने इस मुवी के लिए 20 करोड फीज रखी है और दिपिका पाडुकोन ने 15 करोड लिया है पठान मुवी में बताया जा रहा है कि आशुतो श्राना का रोल इस मुवी में एक रौ जॉइंट सेकरेटरी का होगा डिरेक्टर सिधात आनंद और प्रोडियूसर आदित्य चोपडा ने कहा कि इस मूवी में आशुतो श्राना को कास्ट करने का आइडिया उन्हें उनकी मूवी वार से मिला आशुतो श्राना ने डिम्पल कबारिया और S.R.K के साथ अल्रेडी शूटिंग स्टार्ट कर दी है मुंबई के यश्राज स्टूडियोस में डिम्पल कबारिया का रोल इस मूवी में रौ एजिंट का हुगा के साथ इनके करियर को स्टार्ट कैसा था इनका पंच्पन और थ्यूं पदा इनका स्टेचिव हेलो फेल्स वेल्कम बैक टू अनदर वीटियो बाया चैनल बॉलिक्राइट स्टूडियोस आज नाब की होस्ट करिका लिंवार सलाम भूई के लीड एक्टर प्रभास की लाइफ के बारे में बता हूँ ये 2023 में आने वाली फिल्म है और साथ में शूर्ती वसन लीग में तो चलिए शुरू करते हैं प्रभास की गाथा किसी भी एक्टर की तारा प्रभास की नॉर्मल एक्टर थे जो समय समय पर मूवीज कर लिए कुछ रिट होती तो कुछ फ्लॉप 2015 में जब डॉप बस्र बाहु बढ़ी तब बिग्दनी आई वो प्रभास के लिए बारियर प्रेट कर लिए जब कोई भी एक्टर अपनी जिंदगी के पांच साल किसी मूबी में लगाने का चांस नहीं लेना चाहते तब प्रभास में ले चांस दिए और आप तो इसका रिजल्ट जानते ही है और वो कहां पहुच गए यह हम सब को पता है वेंकर टेज सत्यनारायन प्रभास राजू उपल पार्टी इनका पूराना 1979 में प्रड्यूसर सूरे नारायन राजू की घर पैदा हुए यह एक प्रड्यूसर और एक्टर्स की फैमिली से बलाग पड़ते हैं तो टैलन इनके खून में ही दोड़ता है पर आपको शान के यह हैरानी होगी कि यह कभी भी सूप्रस्टाफ बनना ही नहीं चाहते थे बल्कि यह बनना चाहते थे एक बिस्नस मैं पर किसमत तो देखिए इनके अंकर उपल पार्टी कृष्णन राजू जो एक्टर थे उन्होंने इन्हें इंडस्ट्री में ट्राइ करने को कहा है और इसी के साथ प्रवास की पहली मूवी इश्वर आई पर यह जादा चैनल नहीं पर अग्डी मूवी तो थे मूवी तो थे में आई रगवेंदर भी फ्लॉप होगी पर 2004 में वर्शन चो भॉबस्टर रडी औ यह मूवी कई लाइज़ेस ता मिलकर नटते लोगू मल्यालम हिंडी में ही रडीज यह मूवी थर्ड हाइस्ट ग्रॉस्ट प्रॉफिट देने वाली मूवी बंडई और इसके प्रवास को काफी ज्याद अप्रिशियेशन दिना इस स्टॉरिक मूवी में एक्टर्स कमा न भर अबकलूज़ेस पहले ही दिन दस दिन अन्दर ही स्ट अक्रों से जादा कम नहीं इसके बार प्रवास पहले ऐसे अटर भली जिन्टो वेक्स स्ट्रेच्पा अप्र साज वेक्स मूजियम लंटन में अगर यु उनिव्वर्सल स्टार मैं गए अब ये सलार मूवी में प्रशांद नील का जमाना तेलगो फिल्म में प्रशांद की एंट्री फिल्म का लोकेशन हुआते हैं हेलो फ्रेंट वेल्कम बाक टो याँ फेवरेट यूट्यूब चानल बॉलेगराच स्टूडियोस सालार डारेक्टर और स्क्रीन राइटर प्रशांद नील की अपकमिंग फिल्म इस फिल्म में हमें प्रभास और शृती हसन लीज रोल में नजर आएंगे प्रशांद अपनी डारेक्शन की कला से कर्णाणा फिल्म इंडस्री के स्टैंडर्स बढ़ा चुके हैं प्रशांद का टेलिगू इंडस्री में ये पहला प्रोजेक्ट है सालार का बजट दो सो करोड होगा और सिर्फ प्रभास की फीज ही एक सो करोड होगी जी हाँ दोस्तो बजट का 50% हमें प्रभास की जेब में जाता दिखेगा प्रभास ने फिल्म बाहु बली में अपनी आक्टिंग से सबको प्रभावित किया और पूरे दुनिया में अपनी आक्टिंग से नाम बनाया प्रभास काफी इंट्रुवोर्टेड और सिंपल इंसान है वहीं पर प्रशान नील इंडिया के टॉप डारेक्टर्स में अपनी जगह बना रहे हैं प्रशान के तीन पार्ट में बनी और बनने वाली फिल्म काफी ज्यादा हीट रही और लोगों को ये फिल्म काफी ज्यादा पसंद आई फिल्म की कहानी डारेक्शन और आक्शन सीन्स ने लोगों का दिल जीत लिया सिनेमा घरों में खोब सीटी भी बजी केजिफ चाप्टर वन ने बॉक्स आफिस पर दो सो पचास करोड का कलेक्शन किया और केजिफ टू ने बारा सो करोड अप्रॉक्सिमेटली ये सारे फिल्म की वज़े से प्रशांत नील और उनके साथ काम कर रहे आक्टर्स का भी सितारिच चमक रहे हैं लोग ये फिल्म को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड है तो ये थी प्रशांत से जुड़ी खबरे अब हम बात करेंगे फिल्म के लोकेशन की फिल्म के शूटिंग की शुरुआत विशाखा पटनम से किसी गोल्ड माइन से शुरू हुई हमें इस फिल्म में भी कुछ माइनिंग से कनेक्शन दिख सकता है फिल्म की 30% शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है और ये फिल्म हमें 2023 के समर में रिलीज होती हुई दिखाई दे सकती है सालार 2023 की highly anticipated movie रहेगी ये प्रशांत का तेलोगो फिल्म में पहला प्रोजेक्ट है इसलिए प्रशांत काफी ज़्यादा excited रहेंगे साथ ही साथ बाहुवली के अक्टर प्रभाज भी फिल्म सालार में हमें शुरुती हसन आद्या का रोल प्ले करते हुए नजर आएंगी और ये एक romantic action movie होगी शुरुती हसन को इस फिल्म में एक करोड का पेचेक भी मिलेगा शुरुती हसन काफी कम फिल्म में आई है शुरुती आखरी बार Amazon Prime की वेब सीरीज बेस्ट सेलर में नजर आई थी तो दोस्तो ये थी सालार से लेके कुछ खबरे इस फिल्म के बारे में जाने के लिए हमारे साथ बने रहे क्यों हुए थे परशांत नर्वस किसने रची फिल्म की कहानी क्या हमें दिखेगा ब्रोमेंस हेलो दोस्तो मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ बॉलिग्रैड स्टूडियोज में फिल्म सालार डारेक्टर प्रशांत नील की अपकमिंग फिल्म है इस फिल्म में लीड रोल में प्रभास और शूर्ती हचन दिखाए देंगे फिल्म के लिए प्रभास हाल ही में वेट लोस कर रहे हैं क्योंकि प्रशांत प्रभास की बोड़ी पे पोस्ट प्रोड़क्शन काम नहीं करना चाहते इस वज़ा से प्रशांत काफी नर्वस हैं और चाहते हैं कि प्रभास एक अच्छे फिजीक में आए जिसे उनके शूट प्रशांत अच्छे से शूट कर सके प्रभास वेट लूस करने में लगभग लग गए हैं और काफी जल्द हमें अच्छे फिजीक में नजर आएंगे लेकिन प्रभास एक अभी माइनर इंजरी को लेके फेस कर रहे हैं जिसे वो जल्दी रिकवर कर लेंगे रिकवरी के लिए वो स्पेन गए लेकिन अभी उन्हें कुछ महीनों के लिए रेस्ट करने को कहा गया है रही बात फिल्म के शूट की तो शूटिंग शूरू हो चुकी है फिल्म की शूटिंग तेलंगाना में शूट होनी शूरू हो चुकी है अब तक 30% शूटिंग हो चुकी है फिल्म का फस सजीूल फेरवरी 2021 में रिलीज हुआ लेकिन फिल्म अभी हाट पर आ चुकी है प्रभास की रादे शाम और प्रशांत की KGF 2 के रिलीज के कारण खबरों के अनुसार इस फिल्म की शूटिंग इस साल रैप अप हो जाएगी और 2023 में रिलीज हो जाएगी तो दोस्तो ये थी फिल्म के शूटिंग को लेके कुछ खबरें अब हम बात करेंगे किसने लिखी फिल्म की कहानी तो दोस्तो ये फिल्म की रचना डारेक्ट प्रशांत नीर ने खुद ही की है प्रशांत नीर काफी क्रियेट्व डारेक्टर और राइटर है उनकी रच्ची सारी फिल्म सूपर हिट रही है प्रशान्त की पिछली फिल्म KGF के हिट जाने से इस फिल्म से उम्मीदे और भी ज्यादा बढ़ गई है और प्रशांद और एक्टर प्रभास के ऊपर भी प्रेशर बढ़ गया है प्रशांद की लिखी ये कहानी औरिजनल है और ना ही किसी फिल्म का रिमेड तो दोस्तो ये थी फिल्म की कहानी अब हम बात करेंगे फिल्म के कैमियो की तो दोस्तो इस फिल्म में हमें मल्यालम एक्टर प्रिथविराज सुकुमारन कैमियो के रूप में दिखाई देंगे प्रभास काफी खुश हैं इस मल्यालम एक्टर को लेके इस फिल्म में ये फिल कि पीछे की भौन गोडा को दी गई है यूवी क्रियेशन ने कई सारी फिल्मों को प्रोड्यूस किया है जैसे मिर्ची रादेशाम साहो रन राजा रन और हैपी वैडिंग अब देखना ये रहेगा कि कैसी होगी इस फिल्म से इनको प्रोफिट क्योंकि इनके द्वारा प्र किता रहा दिया गया है के जी एफ की सक्सेस को देखकर इस फिल्म में डार्ट सैंट्रिक थीम यूजब होगी और ये तेकनोलोजी फिल्म टैनात बैटमन ट्रायलूजी और मेत्रिक्स इस टेकनलोजी के इस्तेमाल से फिल्म की इमेज और भी बढ़ जाएगी इस फिल्म में हमें प्रभाश और शुरूती के अलावा प्रिथवीराज, सुकुमारन, एश्वारी राओ और जगपती बाबू दिखाई दे सकते हैं कहा जा रहा है कि प्रिथवीराज इस फिल्म में प्रभाश के दोस्त के किरदार करेंगे लेकिन अलग दरह से ये फिल्म तेलगू, तमिल, मलियालम, हिंदी और कनाड़ा में नजर आएगी ये फिल्म प्रभशांत की पहले फिल्म है तिलगू में ये फिल्म के OTT राइट्स के लिए 200 करोड की ओफर हुई थी इसके साथ एक और बड़ा सवाल रहेगा कि KGF के वर्ल्ड वाइड 1200 करोड के कलेक्शन से इस फिल्म के कलेक्शन की एकस्पेक्टेशन बढ़ जाएगी ये एक बड़ा सवाल रहेगा कि क्या ये फिल्म 1000 करोड का कलेक्शन कर पाएगी तो दोस्तों ये थी सालार को लेके कुछ खबरें इस फिल्म के बारे में जानने के लिए हमारे साथ बने रहें और वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूने प्रभास की कितना पोस्ति शूट हुआ है कंप्लीट और आखिर कैसा रहा है शृति हसन का करियर हलो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है बॉलिप्राद स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का द्यागी फिल्म सलार डिरेक्टर और स्क्रीन राइडर प्रशान नील की अपकमिक फिल्म है जिसका बजट 200 करोड रुपे का है ये फिल्म आक्षिन पाक्ड और दमाकेदार रहेगी इस फिल्म में हमें लीडिंग रोल में प्रभास और शृति हसन नजर आएंगे और इस फिल्म में हमें और बेकिर्दार नजर आएंगे जैसे प्रत्विरात सुकुमारत, जगपती बाबू और इश्वरी राओ इस फिल्म में शृति प्रभास के लाव इंटरस का रोल प्ले करेंगी और फिल्म में इनका नाम होगा आध्या वहीं पर प्रभास का नाम होगा सलार और बाबू का नाम होगा राजा मनार वहीं पर इश्वरी सलार की मा करोड प्ले करेंगी दोस्त इस फिल्म में प्रभास सौ करोड रुपे चार्ज करने वाले हैं और 10% profit box office collection में से भी जी हां दोस्तों कुछ इस प्रकार प्रभास का पे रहने वाला है प्रभास 2016 में आई फिल्म बाहुबली से हिट हुए और इतने साथ हिट हुए कि वो पूरे भारत और worldwide में famous हो गए इसके बाद बाहुबली 2 आई जिसने कई सारे box office records को तोड़ दिया था इस फिल्म के अलावा प्रभास फिल्म आदिपुरिश में भी साथ करोड रुपे चार्ज करने वाले हैं तो दोस्तों ये थी कुछ प्रभास में जोड़ी ख़बरे अब हम बात करते हैं इस फिल्म के रिलीज की ये फिल्म के कुछ सीन्स बलगेरे में भी शूट के गए हैं दोस्तों इस फिल्म को लेकर काफे सारे लोग excited हैं और सूत्रों के माने तो ये फिल्म एक हजार करोड का collection करने की planning कर रही है प्रभास ने इसके पहले डिरेक्टर राजमौली के साथ काम किया है तो दोस्तों आज हम बात करेंगे तेल्गू इंडास्टी की Godfather की बेटी के बारे में हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कमल हसन की बेटी शृति हसन की बारे में शृति हसन का जनम मदरास में हुआ और वो आग दिन के साथ साथ सौंग्स भी गाती है दोसतों नोंने अपने सॉंग का डेबिउ 2000 में किया था फिर्म हे राम से शुती ने फिल्म में आज लीड डेबिउ किया बॉलिवूट फिल्म लक से जो बॉक्स आफिस पर ठीक थाप ज़िए शुतिन और भी कई फिल्म इंडास्ट्रीज में काम किया है जैसे तलगू, तमिल और कनर शुति अब हमें डिरेक्टिस फिल्म में दिखाई देंगी कनर का टीजर हुआ आउट क्या कहा प्रशान नील ने जी हाँ दोस्तों एक बार फिट से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉलीग्राद स्टुडियोज के फिल्मी गल्यारे में पैन इंडिया आजकल ये शब्द काफी सुनने को मिल रहा है बॉलीवड टॉलीवड ये सब खत्म सिर्फ इंडियन सिनेमा एक फिल्म हर लेंग्वेज में फैंस तक पहुचाना तो ये तब शुरू हुआ जब प्रभास की फिल्म आई थी बाहुवली लेकिन जितना बड़ा नाम उतनी ही बड़ी जिम्मेदारी और सालार जैसी प्रभास स्टारर फिल्म में और भी प्रेशर बढ़ जाता है क्योंकि ये केजी अफ यूनिवर्स की सबसे पहली फिल्म होने वाली है यूं तो आपने देखा था कि किस तरह केजी अफ 3 और सालार का कनेक्शन पिछले वीडियो में दिखाया गया था अभी कुछ दिन पहले ही सालार के डारेक्टर प्रशान नील ने फैंस के साथ सालार की फर्स टीजर की बात शेयर की थी उन्होंने बताया कि इस फिल्म का टीजर 2022 के एंड तक आउट कर दिया जाएगा और शूटिंग के दौरान प्रभास के सीन के कुछ छोटे मोटे पिक्चर्स भी लिख हुए थे सालार की शूटिंग 30-40 परसंट तक पूरी हो चुकी है और साथ ही इसे एगले साल 2023 के किसी भी शुरुआती महिने में रिलीस कर दिया जाएगा फिलाल पिछले समय से प्रभास का करियर कुछ खास नहीं रहा था उनकी फिल्म रादे शाम बुरी तरह पिट गई थी ऐसे में वो सालार को लेकर कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते इसलिए वो इस फिल्म के लिए काफी महनत कर रहे है और एक वज़ा ये भी है कि इतनी जल्दी टीजर रिलीस क्यों नहीं किया जाएगा क्योंकि KGF की हिट अभी भी लोगों के अंदर ताजा है ऐसे में अगर प्रभास का टीजर आता है तो प्रभास और यश्च के कंपेरिजन की बातने शुरू हो जाएगी इस वज़ा से टीजर को थोड़ा सा समय लेकर रिलीस किया जाएगा जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कोई भी फिल्म खलनायक के बिना अधूरी होती है तो अगर इस फिल्म के विलन की बात करें तो हीरो के साथ साथ विलन भी बराबरी के होंगे जी हाँ फिल्म में मलयालम एक्टर प्रित्विराज को खलनायक के रूप में देखा जाएगा प्रित्विराज एक एक्टर होने के साथ साथ प्रडूसर डायरेक्टर और एक प्लेबेक सिंगर के तोर पर मलयालम सिनेमा में काफी काम कर चुके हैं साथी हिंदी और तेल्गू भाशाओं में काम करते देखा जा चुका है इन्होंने कई सारे एवार्ड्स अपने नाम किये हैं जिन में नैशनल फिल्म फेर एवार्ड भी शामिल है इनके फिल्मी करियर की शिरुवात नंदनम से हुई थी ये एक बहतरीन फिल्म थी और जहां तक बजट की बात करें तो इस फिल्म का बजट है 500 करोड और ये एक साथ 12,000 स्क्रीनों पर दिखाई जाएगी साथी प्रशान भी अपने आने वाली साली फिल्मों में किसी भी तरह की कमी नहीं देखना चाहते फैंस को उनकी फिल्मों से काफी जादा उमीद है और ऐसे में वो कोई रिस्क भी नहीं लेना चाहते तो दोस्तों क्या प्रभास की आने वाली फिल्म सालार के लिए एकसाइटेड हैं आप अपना जवाब हमें ज़रूर बताएं लाइक और शेयर करना पिल्कुल न भूने और देखते रही हमारा चैनल बॉली ग्राब स्टूडियोज चाप्टर 1 और कीजिफ चाप्टर 2 डिरेक्ट करी है जो और डी वर्ल्ड फेमस मूवीज बंचेगी है और ऐसा बताया जा रहा है कि सलार फिल्म नेक्स टियर रिलीज होने वाली है और उसके लिए फाइम सब बहुत जादा एक्साइटेड है सलार फिल्म अक्चौल में मूवी इंडस्ट्री को चेंज कर सकती है अपने काम से चलिए हम आपको बताते हैं कि कैसे सलार फिल्म के रिलीज होने से पूरी फिल्म इंडस्ट्री चेंज हो सकती है इंडिया की सबसे पहले तो DCT टेक्नालिजी है जिसकी वज़ा से बहुत चांसे हैं कि रिवलीशन आजाए फिल्म इंडस्ट्री में सलार फिल्म में DCT टेक्नालिजी का यूज किया है जिसका फुल फिल्म है डाक सेंट्रिक थी और इस टेक्नालिजी से फिल्म की शूटिंग में डाक सेड आ जाता है और सलार फिल्म DCT टेक्नालिजी यूज करने वाली फिल्म होने वाली है फांस को फर्स टाइम ऐसा एक्सपीरिंस मिल ले वाला है जिसकी वज़ा से हो सकता है कि सलार सूपर हिट हो जाए और आगे जाकर और भी फिर्म्स DCT टेकनोलजी यूज़ करें इसमें रीज़न की वज़ा से सलार फिल्म हो सकती है चेंज कर दे फिल्म इंडास्ट्री को और हो सकता है DCT टेकनोलजी से और बी मूवीज इंस्पायर हो और यूज़ करें अपने फिल्म्स के लिए आपको बता दे कि DCT टेकनोलजी के अलावा भी एक और चीज़ है जिससे इंडिन फिल्म इंडास्ट्री चेंज जाएगी कुछ टाइम पहले फिल्मेकर्स ने कहा कि सलार फिल्म के डिरेक्टर प्रशान नील सोच रही है सलार को एवेंजर्स की तरह बनाने का सलार में प्रभास होने वाले हैं और सलार से पहले प्रशान नील ने केजिर चाप्टर टू भी बनाई है जिसमें में हीरो यश थे अब हो सकता है कि आगे जागे किसी फिल्म में यश और प्रभास दिखाई दे बनाने का है और अगर वो सक्सेस्फफल हो जाता है तो इंडियन फिल्म इलास्टी के लिए बहुत बड़ा डिवलीशन बन सकता है क्योंकि आज से पहले बहुत कम फिल्म्स हैं जिसमें हमने ऐसे आक्टर्स को साथ काम करते हुए देखा है इससे पहले आमने देखा है कि र और फिर सिंग्नम टू जब यह दोरों फिल्मस आ गए और लोगों को बहुत पसंद आई तब उन्होंने रनवीर सिंग के साथ से बड़े रिक करी जिसमें एंड में अज़देव गन का एक क्यामिया रोल किया जिसमें रनवीर सिंग और अज़देव गन साथ देखने को मि और इस कोलाबरेशन से फैंस बहुत ज़ादा खुश थे अब उसके बाद उन्होंने कुछ टाइम पहले ही सूरेवंची डिरेक करी है जिसमें अक्षे कुमार में इन हीरो थे और उनके साथ केतरीना कैव भी थी बड़ इतना ही नहीं दोस्तों अक्षे कुमार के साथ फिल है तो ऐसा फर्स टाइम होगा जो एविंजस टाइप लाएंगे और फांस को एकसाइट करेंगे तब जल्दी से दोस्तों आप हमें पता दीजे कि आप प्रभास और यश को एक साथ देखने के लिए कितने जाद एकसाइट है प्रभास ते अलग ही लेवल की उचाइदी साथ फिल्म इंडॉस्ट्री जैसे कि हम जानते ही हैं बाहुबली की सक्सस की वज़ेसे बॉलवुड स्टार्स को टोलिंग का सामना भी करना पड़ा था बाहुबली यानी की प्रभास बाहुबली के बाद भी रुपली उन्होंने दो बड़ी फिल्में की जैसे की साहू और आदेशी बात करेगर साहू की साहू एक एक्शन सस्पेंस बनाथी और उन्ही दूसरे तरफ प्रादेश यामिक रोमांटिक लिए प्रभास अब प्रशान के लाइफ का तरिंग पॉइंड बनी उनकी सूपर डूपर हिट फिल्म के जी अफ आज तक की सबसे बड़ी हायस ब्रॉसिंग कर्णर फिल्म है जिसने टाइटल हासे पर चुछी बात करें के लाइफ के बारे में तो प्रशान का पूरा नाम है प्रशान नील कां प्रशान ने कदल कैसे रख तब उन्होंने कहा कि वो सिर्फ पैसो के लिए फिल्म इंडास्ट्री में खाम करने के लिए देए फिर वक्त के साथ उनका इंट्र इंट्रस फिल्मों की तरफ ही पढ़ता चला गया प्रशान देमी जिंगी की कई उतार चड़ाव भी देखे ह और उन्होंने कई बार ये फिल्म इंडास्ट्री छोड़ने का भी वैसलत लेकिन खुदा ने चमतकार किया और उनकी जोली में आ गई उग्रभ जो बॉक्स ओपिस पर लिट साबे और बन गई थी करनट ती हायस ग्वासिंग फिल्मों में से प्रशान ने फिट रख की की प्रशान चल पड़े हैं अपने ही बनाएवी रिकॉर्ड को तोड़ने के जिस काम में उनका साथ देंगे बाहु बली जाने की प्रभास सलार की शूटिंग हुई शुरू तू दिसम्बर 2024 और फिल्म का पोस्टर भी रिलीस कर दिया दे हैं तो प्रशान चल पड़े हैं अ सलार में मोख्यबू में कने भाएंगे प्रभास, प्रित्वी राज सुकुमरन, शूति हसन और जगापती बाभू सलार की कहान लेके गई है प्रशान नील द्वार और फिल्म का प्रेड्यूस किया गया है भीजे किरगणू सलार का ओवरॉल बजट तक 200 करों बता दे हैं स सलार 2023 में रिलीज होगी और फिल्मों के बाकी बश्यों में रिलीज कैया जगा जैसे मल्यालम, तमिल, करणन, हिंदी और बाकी अलग लागी जैगागी अब फिल्मे और कितने चेरग ही होगी इंट्री के तेका क्या हूँ दिए किया आगई सलार के ट्रेल लाँच के डेट कि दूसरे हफ़ते में टीजर रिलीज होने की उम्मीद है डिरेक्टर प्रशांद ने टीजर का काम पूरा कर लिया है और इसे जल्द ही रिलीज किया जाएगा प्रशांद टीजर लॉंच करने में कोई देरी नहीं चाहते हैं क्योंकि उनका मोटे फिल्म के आसपास प्रचा नहीं करवाना चाहते हैं एक एक्शन ड्रामा फिल्म में 2023 में हिंदी सहीत पांच भाशाओं में रिलीज होने की उमीद है दुरसल प्रशांद ने इस गर्मी में फिल्म को दर्शकों तक पहुंच वाने के लिए कड़ी मेनत की हालांकि फिल्म के इजिएफ चाप्टर टू साहो और रादेशाम को दर्शकों से अच्छे रिव्यूज नहीं मिले थे इसलिए फैंस सलार के बहतर होने की उमीद कर रहे हैं क्योंकि फिल्म के डिरेक्टर ने हाल ही में केजिएफ चाप्टर टू जैसा मास्टर पीस बनाया है और प्रशांद ने दो फिल्में केजिए आधी पुरुष फिल्म सलार से पहले रिलीस होगी और प्रभास अपने डैशिंग लुक्स और अट्रैक्टिव फसनालिटी के लिए जाने चाते हैं लेकिन हाली में उनके आफ स्क्रीन लुक्स में उनके फैंस को भी कन्फ्यूज कर दिया कई मशूर अस्तियों के लिए य अभी नीता जहां भी जाते हैं अपने सिर के चारों और एक स्काफ पहने हुए देखे गए प्रशांसक सलार में उनके लुक को लेकर चिंदित हैं क्योंकि वही फिल्म है जिसके आगे शूटिंग करने वाले हैं इससे पहले सलार के डिरेक्टर प्रशांतनी ने स्पष्ट किया है कि वह पर्सनल रूप से फिल्म के लिए प्रभास के नए रूप की देखभाल कर रहे हैं यह नहीं भूलना चाहिए कि उनकी पिछली रिलीज रादे शाम में अभिनीता की स्टाइल और लुक्स को सोशल मीडिया पर भारी ट्रोल किया गया था और प्रशंसक सलार मे फिर से इसी बात का अनुभव नहीं लेना चाहते हैं पता दे कि सलार में मुख्य वूमिका निभाएंगे प्रभास शुरूती हसन और जगपती बाबू सलार की कहाने लिखी गई है प्रशंत नील द्वारा और फिल्म को प्रोड्यूस किया है विजय किरंगदूर ने और बात करें फिल्म के बजट की तो फिल्म का ओवरॉल बजट है 200 करोर यह फिल्म हमें 2023 के एंड तक देखने मिल जाएगी और आज के लिए बस इतना ही अब मैं लेती हूं आप सभी से इजासत भी होब कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा क्या सलार में जगपती और प् जिसमें आज में आपकी दोस्त और होस्त लीशा जोपड़ा आपका स्वागत करती हूं और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे धमागिदार मूवी सलार की जिसमें हम बात करेंगे कि क्या जगपती बाबू और प्रभास की जोड़ी लॉट रही है सब फ्रेंज इसका ज फिर एक बार दिखेंगे आक्शन करते हुए सुपर्स्टार प्रभास अभी नीच चलिए फिल्स सलार का टीजर अगले महीने रिलीज होने की पूरी संभावना है रिपोर्स के मुताबिक जुलाई के दूसरे हक्ते में टीजर रिलीज होने की उमीर है सालार एक अपने फिल्मों के तहट किया है फिल्म को एक साथ कंड़ और चलिएव में शूच किया गया है जिसे तामिल मल्य आलम और हिंदी में जब किया जाएगा फिल्म में जटपती बाबू राजमनार नामकिक महत्वपूर्ण भूमिगा निभा रहे हैं बात करें आगे जटपत कर नडर मल्यालव फिल्म में भी दिखाई दिये हैं 33 साल के करियर में बाबू ने 170 फीचर फिल्मों में खाम किया है और उन्हें चार फिल्म फियर और 17 राजनंदी अवार्ज अब मिल चुके हैं वैसे के जीएफ चैप्टर 1 और के जीएफ चैप्टर 2 के डिरेक्टर की औ से सलार नाम की एक और बेगर देन लाइफ फिल्म आने वाली सूब प्रभास और शुर्टी हाससंद्वारा अभिनी यह फिल्म होंबल फिल्म द्वारा निर्मे एक आक्शन एडवेंच्र फेल्म है टीम फिल्म का एक दिल्चस्प नया पॉस्टर जारी किया है पोस्टर न को जा रहा है फिल्म का नया पोस्ट और फिल्म के थीम के बारे में बताता है कि जीएफ सीरीज के बाद डिरेक्टिर प्रशाद नील और हैंबल फिल्म के भीच ये तीसरी पार्टनर्शिप होगी 20% शूट तो पूरा हो चुका है अब बचे हिस्ते को फरवरी 2022 तक खतम किया सामने पेश करने के लिए और इंतजार नहीं कर सकते सलार के नए पोस्ट और प्रोजेक्ट करने के पीछे कब विचार अधिक इंट्रस्ट पैदा करना है अभी हम केवल इतना बता सकते हैं कि ये के दार फिल्म के ट्रेनिंग पॉइंट के बड़े पैमाने पर दिखने वा जिसे यह अनुमान लगाया जा रहा है कि इससे पहले भी हम सभी बाशाओं में इसे रिलीस करेंगे अब हम इस फिल्म के बारे में अधिक अपडेट की प्रदीक्षाण नहीं कर सकते हैं तो सिरफ बात करके कि आगे फिल्म का बजट की तो फिल्म का लगबग बजट है 200 कर यह फिल्म हमें 2023 के अंच तक देखने को मिल जाएगी तो प्रभास का नया अंदाज देखने के लिए आप इंतजार कर रहे हैं या नहीं बताएं अपनी रॉय कमेंट सेक्शन में लिख कर वी होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा क्या प्रशान तोड़िंगे अपना ह भी हो सकता है बॉलिवुड को एक ही चक्के में हिलाच होडाला कर प्रभास नहीं के बाहु बली अंदाज प्रभास ते अलग ही लेवल की उचाइदी साउथ फिल्म इंडस्ट्री जैसे कि हम जानते ही हैं बाहु बली की सकस्स की वज़े से बॉलिवुड स्टार्स को ट्र अब एक एक्शन सस्पेंस फिल्म और दूसरी तरफ रादेश याम एक रोमांटिक मुझी है प्रभास युड गए हैं अपनी अपकोंग फिल्म सललार की तयारिया उसललार की बात करें तो सललार को डिरेक्ट करेंगे के कीजिए अब डिरेक्टर प्रशांथ मी प्रशांथ तिर्षांत तियलेकं इंडियम फिल्म दिरेक्टर और स्किनरिकर है तो कर्नड फिल्म इंडस्ट्री से जोड़ा प्रशान ने कर्यार करें जूर्म अग्रम से किया प्रशान के लाइफ कर था दिन पॉइंड बनी उनकी दूबर हेट फिल्म KGF KGF आज तक की सबसे बड़ी हायस ब्रॉसिंग करनर फिल्म है जिसने टाइटल हासिल कर चुका है बात करें तो प्रशान के लाइफ के बारे में तो प्रशान का पूरा नाम है प्रशान नील कांथ पूर प्रशान का जंब 4 जून 1980 में हुआ था जब प्रशान से एक इंटर्वियों में पूछे गया कि उनके फिल्म इंडर्स्ट्री में कदम कैसे रखा तब उन्हें कहा कि वो सिर्फ पैसों के लिए फिल्म इंडर्स्ट्री में काम करने के लिए देया फिर वक्त के साथ उनका इंट्रस फिल्मों की तरफ ये बढ़ता चला गया प्रशान देमी जिन्गी की कई उतार चड़ाव भी देखे हैं और उन्होंने कई बार ये फिल्म इंडास्टी छोने का भी वैसला किया लेकिन खुदा ने चमतकार किया और उनकी जोली में आ गई उग्रम जो बॉक्स ओफिस पर हिट साबिक हुई और बन गई थी कर्नट थी हाइस ड्वासिंग फिल्मों में से एक प्रशान ने फिट रखी केजेव कुलार गोल्ड माइंड्स फील्ड जिसमें मुख्या मुमे का निभाई दी यश्ने और फिल्म ने किया कमाल करते ये सम्हम जानते ही हैं KGF को दो पार्ट्स में रिलीस किया गया तो और दोनों पार्ट्स में KGF ने बहतरीन प्रदर्शन किया अब प्रशान चल पड़े हैं अपने ही बनाए हुए रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए जिस काम में उनका साथ देंगे बाहु बली याने की प्रभास स्लार में मुख्यबू में का निभाएंगे प्रभास, प्रित्वी राज सुकुमरन, शूती हसन और जगापती बाबु स्लार की कहान लेके गई है प्रशान नील द्वारा और स्लार का प्रेडियूस किया गया है विजय किरगण दूने स्लार का ओवराल बजट तक 200 करों बता दें स्लार 2023 में रिलीस होगी और फिल्मों की बाकी बश्याओं में रिलीस टैज जाएगा जैसे मल्यालम, तमिल, करन, हिंदी और बाकी अलग लाग लागज़ेंगे अब फिल्म में और कितने चेहरकी होगी एंट्री के तेखना काफ प्रभास, जानने हैं इन सबी सवाना के जवाद, तो वीडियो के अंतक बने रही है हमारे साथ, मैं हूँ आपके उसके दोस्तान विता पात्यक और स्वागत करती हूँ आपको बॉलिएट स्टूडियो की फिल्मी दुनिया में, तो आज ये शुरू करते हैं आज का ये पर वारे सीन्स ऐसे होंगे, जो दर्शुकों के रॉंग टे खड़े करने पर मजबूर कर देंगा, आपको बता दें कि इस सीन्स इसकदर तकालिशान होंगे, कि पिछले कुछ सालों के मताबिक ये सबसे बेस्ट सीन्स मानने जा रहे हैं, जो लोग सेट्स पर मौजूद रहे कर इनने देख रहे हैं, उनका भी अमानना है कि फिल्म बाहु बली की ही तरह एक वार पे प्रभास को टॉप की रेंज में पहुंचा सकते हैं, सालार का निर्देशन प्रशान नीन ने किया है, जो केजियर से प्रसिद्ध हुए और डालिंग एक्टर प्रभास के साथ इनका पहला कोलाबरेशन होने जा रहा है, ये फिल्म में पड़े पैमाने पर शूट होने वाली है, इसलिए माने जा रही है, क्योंकि इसमें मास एलिमेंस होंगे और ये एक वाइलेंच आदमी के इर्द गिजगून की नज़र आएगी, इस फिल्म में सुती हासन बिली ज रोल में होंगी, जिनकी जोड़ी प्रभास के साथ पहली बार देखने वाली है, फिल्म में जगपती बाबू भी एक एहम रोल में होंगे, बात अगर प्रभास के बाखी प्रजेक्ट की जए जाए, तो इस समय वो काफी विजी श्रिडियों से गुजर रहे हैं, सालार के प्रभास के इनके साथ नजर आएंगी, पूजर हेक्डे, ये एक रुमैंटिक कहानी होगी, जिसका फैंस को कभी इंतुजार है, प्रभास की ये फिल्म संक्रांती के आसपास रिजी होगी, जबकि सालार भी फरवरी के महीने तक रुली उसकी जानी है, इसके अलावा प्र प्रभास के साथ आदी कुरुश में भी नजर आएंगे जिसमें वो स्री राम बने हैं, अगर आप ये सोच रहे हैं कि इनमेंसे कौन से कन वाक्स आफिस पर ज़्यादा करेगी तो ये तो समय आने पर ही पता चलेगा, फिल्हाल के लिए बस इतना ही फिल्मों से जुड़ी एसी कई और जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और देखते रहिए हमारी आने वाली वीडियो, आपको आज की वीडियो के लिए खायल शेर की सांसें, उसकी तहार से भी ज्यादा भ्यानक होईगी उसवार नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता, वो कभी तरक्की नहीं पाता किस से दस पदम आगे है प्रभास, सलार में ख्यान आकर रहे है प्रशानत में रश्नीकान से कोई प्रभास की दुलना का क्या है राज दोस्तो एक बात तो पक्की है, बाहुबली स्टार प्रभास अब बाहुबली ब्राण से भी पर एक ब्राण है और पिर आज जिस तरह की प्रोजेक्ट वो चूस कर रहे है उस हिसाब से उनके लिए फ्रांस की दिवान की देखने लायक है अब उनके वाले 25 प्रोजेक्ट के लिए फ्रांस के वीच खास आख रेस है जो पाउंडरीस क्रोज की जा रहा है लेक एनस दिवेच ये ख़बर सुनने आ रही है उनकी अचीवमेंट की चलते उनकी साधी स्टार्स उस जलंजर सा महसूस कर रहे है आप देखे, प्रभाज से लिए बहुत से चांगी बॉलिवूद मैंटे लेने की कोशिश है लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि शायद प्रभाज रितना तो कोई और ही सबल रहा हो उसके बाद से लेकर अभी तक की बॉलिवूद के बड़ी प्रड्यूजर्स उन्हें अच्छा खासा लालश दे रहे हैं उनके आनी वालिवकुम हादी पुरुष और सलार उनहीं में से यह है यह बाद यहीं तक नहीं कि खाबर है कि अपनी सीरीज भी उन्हें अपनी एक मूवी में एंजी लेने के लिए क्लिए इसके पोश रिस जारी है साउट से आए किसी और स्टार यहां तकी रशनी कान को लेकर भी इतना ख्रेस नहीं का जैसा की प्रभास के लिये है बॉलिवुद में उनकी दिमान इस समय सल्मान खार और शारू जैसी ही कुछ है अब इसका नतीज़ा यह है कि साउट में कुछ बड़े-बड़े स्टार्स जो बॉलिवुद में ऐसा मुकाम बनाना अचाने ले प्रभास अपनी उन से 10 कदम आगे हैं जिसले वो आज देश घर में अपने कदम जमाने हैं वही बाद उनके आने वाली मूवी सलागी गए तो प्रशांत में दुआन बिद्देशत इस मूवी में प्रभास के साथ शुकी हजन दू है ये एक आक्शन प्रमासिक मूवी है आपको बता दे कि मूवी में कई नई टेक्नोलोजी तस्तवाल किया चाएगा जो आज तक किसी भी हिंदी मूवी में यूज नहीं की गई है इस टेक्नोलोजी को इंडिया में लाने के लिए ने देशक में काफी मोटी रखम खर्शती है जिसका नतीव रहा मूवी आने के बाद आपको पता चाथी जाएगा घायल शेर की सांसें उसकी तहार से भी ज्यादा भयान को इस वर नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता जेट पूरी कस्वन के वेगर्स का क्या कहना है क्या इस फुल्म की शूदिंग अत्म हो चुकी है इस फिल्म का नाम सलार होने की क्या वज़ा है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका बॉलेवराट स्टूडियोस में मैं हूँ आथ की होस्ट और दोस्ट शूती और आज हम बात करने वाले हैं प्रभास की अपकमिंग फिल्म सलार के जुड़ी कुछ इंट्रेस्टिंग बात है जल्री आने वाली है साउथ इंडिन फिल्म इंडस्ट्री में जबर्दस फिल्मों का तूफान KJF चाप्टि टू में तो पहले से ही साउथ इंडिन फिल्म इंडस्ट्री में तहल का मचा कर रखा है और उसके बाद यह अलूर्जिंग की अपकमिंग फिल्म पुश्ट और प्रभास की आने वाली पिक्चर सलार भी लाइन में अपना नमबर लगाए खड़ी है 14 अप्रील 2022 को रिलीज होने वाल ये अक्शन थ्रिडर फिल्म जो सलार प्रशांट नील द्वारा लिखी और डारिस की जा रही है इस फिल्म के प्रडियूसर विजय के रगुंदूर होंगे और सलार को होमबेग प्रुवन प्रड़क्शन कंपनी के द्वारा रोलीज किया जाएगा फिल्म के लीड आक्टर प्रभास है पूरी तरह तयार अपनी फाडू परफॉर्मेंट देने के लिए सलार की शूटिंग 2021 के शुरुआत में ही शुरू हो चुकी है सलार को लॉंच करने के ऐफिशन अनाउंस्मेंट 16 जानुरी 2021 को की गई थी और उसके कुछ दिनों बाद इस फिल्म के कास्ट इन फ्यू के साथ बेहल एक साइटमेंट के साथ 29 जन्दर 2021 को सलार की प्रिंस्पल फोटोग्रफी शुरू ही थी ऐसा कहा जा रहा है कि इस साल के अन तक सलार की शूटिंग खत्म हो जाएगी और इस फिल्म की प्रड़क्शन को राप अप कर दिया जाएगा और अगे साल इस फिल्म प्रिंस्पल फियेटर में बिल्कुल दिवाली में फोड़े गए बॉन की तरह धमा का मताएगी सलार के मेकर्स हैं पूही तरह से तयार इस फिल्म को जल से जल बड़े पड़े पर रुलीस करने के लिए कन और अटेलगू लांगुज के साथ इस फिल्म को शूट किया जा रहा है दिसेंबर 2021 तक इस फिल्म की शूटिंग को खत्म करके फिल्म के मेकर्स अगले साल सलार की रिलीस के साथ आने वाले है 14 अप्री 2022 को थीटर्स में देखने को मिलेगी प्रभास टारर ये आक्शन प्रिरफिल जो प्रभास के फैंट को फिर एक बारुन का दिवाना बना देगी सलार एक उद्धू शब्द है जिसका मतलब है क्या चनी आफिर लीडर हिंदी मज़े से नेता भी कहा जा सकता है सलार यानि एक ऐसा इंसान जो लोगों का नेतरुत्व करना जानता हो इस फिल्म में प्रभास का नाम होगा सलार और वो एक लीडर के रूप में नज़र आएंगी यही वज़ा है इस फिल्म का नाम सलार रखा गया है क्योंकि प्रभास के वारा एक नेतरुत्व करता हुआ इंसान कैसा होना चाहिए वो इस फिल्म में दिखाया जाएगा सलार की कहानी और प्रभास की इंपाक्टों किर्दार के बारे में जानकारी हासिर करनी के लिए अगली वीडियो ज़रूर देखे तो आज की वीडियो में फिलाल बस इतना ही और हम फिर मिलेंगे आपके पास एक नई मूवी से जोड़ी एक इंट्रेस्टिंग ख़बर को लेकर तब तक आप देखते रहें अपना मन पसंदीदा चानल बॉल ब्रभास टूडियोज और आपको आज की वीडियो कैसी लगी हमें कॉमेंट्स में गायल शेर की सासें उसकी तहार से भी ज्यादा भ्यान को देखते हैं इस वर नाकाम्यावी को कहले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता प्रभास की आने वाले साल में लगातार कई फिल्मे लाइन में लगी हुई हैं जिसमें राधे श्याम अधिपुरुश और डारेक्टर प्रशान नील के नाई डारेक्शन में बनने वाली सलार फिल्म भी लाइन में आ चुकी है जी हां आने वाली सलार फिल्म से प्रभास तैलेगू सिनेमा में अपना डेब्यू करने जा रहे जब से फिल्म सलार से प्रभास का जबर्दस लुक सामने आया है तब से दर्शकों में फिल्म को देखने के लिए और भी ज्यादा excitement देखी गई है फिल्म में पहली पर प्रभास और शूती हसन की जोड़ी को बड़े परदे पर देखा जाएगा और इस फिल्म में शूती हसन एक जोर्नलिस्ट का किरदार निभाते हुए नजर आ सकती है पर अभी तक इस पर कुछ ऑफिशल अपडेट अभी तक सामने नहीं आई है इस फिल्म से एक और अदाकारा का नाम जुड़ रहा है और वो है साल 1997 में बॉलिवुड के फिल्म डोली सजा के रखना से डेब्यू करने वाली एक्ट्रस जोतीका का जो बाने वाली फिल्म में प्रभास की बेहन का रोल करते हुए नजर आ सकती है जोतीका तमिल तेलगू हिंदी इंड़स्ट्री में काम कर चुकी है और अपना अच्छा खासा नाम भी बना चुकी है उन्हें वाली टैगोर खुशी मौजी जैसी फिल्मों में देखा गया है सलार में उनका रोल होगा या नहीं वो इस फिल्म का हिस्सा होती भी है या फिर नहीं इसकी कन्फरमेशन मेकर जवारा भी तक नहीं की गई है तो देखते हैं क्या जोतीका इस फिल्म का हिस्सा होती है या फिर नहीं बात फिल्म सलार की कहानी की करें तो कुछ समय पहले खबरे काफी तेजी से बढ़ रही थी कि आने वाली फिल्म 2014 में आई कन्नर फिल्म उग्रम का रीमेक होने वाली है और सबसे मज़े की बात तो ये है कि उग्रम फिल्म भी प्रशान नील के निर्देशन में बनी फिल्म थी और इस फिल्म से उन्होंने अपना डेब्यू किया था पर इस बात से सलार फिल्म के जारेक्टर प्रशान नील ने साफ मना कर दिया है उनका कहना है कि सालार फिल्म के कहानी एकदम नहीं है और जो सिर्फ गायल शेर की सासें उसकी तहार से की ज्यादा भ्यानक होगी उसवर नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं बाता प्रेशान नीज बना रहे हैं तो मुवी को लेकर एक्सपेक्टेशन और भी ज्यादा उची है और अब निर्देशरत अपने इस प्रोजेक्ट को और भी ज्यादा जाना में खौर यादकार बनाना चानी है अब अगर आप सोच रहे हैं कि ऐसा हो कहते कहने वाले हैं तो उसके लिए तो आपको हमारे साथ वीडियो के एंड तब जरूर जुड़ना होगा दरसल यू तो प्रिशांद को मुवी में कुछ एक्स्ट्राओरिनारी करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि पहले ही मुवी अच्छी खासी पॉपुलियरिटी हासल कर चुकी है लेकिन-लेकिन सिर्वी ॡक्स लगाते में प्रिशांद अपने इस आशंट्रिनर मुवी इस आज तक ऑलिवुद में इस त lectures cwn technology है क्या जानते है कि यह आज तक ऑलिवुद की बड़ी फिल्मो चैस्टै 냉न को है आत्माप और मात्रिक्स में ही यूज की गई लेकिन आसके किसी हिंडी मुवी में इसका यूज नहीं किया गया शायद इंडिया में इसे शुरू कहिने के लिए फ्रिशान का नाम ही लिखा था इसने वो इतिहार जरूर लिखने वाले हैं ये टेक्नोलोजी व्यूवर्स को फ के बारे में और ये ज्यादा डीटेल में कुछ जानना चाते हैं तो उसके लिए आपको हमारी अगली वीडियो का इंतजार तेहना होगा है प्रशान नील द्वारा निर्देशित इस मूवी में प्रभास के अलावा शुदी हसं भी ली जोन में है जोद हमांके दार अक्श के बारे में जानकर करते हैं गायल शेर की सांसें उसकी तहार से की ज्यादा भ्यानक होगी अज़र नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता हरे बुरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाएं हालात मुश्किल हो जाएं और चीख चीख कर तुम से कहें कि तुम बुरी तरह हार चुके हो मगर चब तक तुम्हें अपने आप पर भरोसा है तक तक कोई भी कहीं भी और कभी भी तुम्हें हरा नहीं सकता कि लड़ाई में कौन पहले मारता है इससे कोई फर्ग नहीं पड़ता क्या है सलार का बचल सलार के बाद प्रभास के अद्दपिका के साथ नजर आने वाले हैं साउट इंडन फिल्मों के फैंस को क्यूं कहा जाता है क्रिसी वक्त के बारे में हमने बहुत कुछ सुना है जैसे की वक्त से पहले कभी कुछ नहीं होता वक्त वक्त की बात है वगेरा वगेरा लेकिन अब वक्त आ गया है जुसका हम सब बेसबरी से दजार कर रहे थे यानि की कुछ ही दुनों में प्रभास की फिल्म सालार की शूटिंग कम्प्लीट होने वाली है फिल्म कम्प्लीट होने के बाद रुलीज होने तक हर दिन नई नई खबरे बनेंगी या यू कहें बनाई जाएंगी लेकिन उन सारी खबरों को आपके सामने हम पेश करते रहेंगे ऐसी कुछ खबरों को आज हम बताएंगे इस वीडियो में फिल्म के साथ मेकर चाहें कितना भी ना कहें या हां कहें आने वाली फिल्म 200 करोड की लागात में बन रही है इसका पता पूरे हिंदुस्तान को लग चुका है फिल्म के पूस्टर, लोकेशन, स्टार कास्ट, मार्केटिंग, पबिसिटी इन सब को ध्यान में रखते हुए ये फिल्म बिग बजट न हुई तो आज चरह होगा अब जब आप इंदुस्तान के आने वाले सबसी महंगी फिल्म में काम करने वाले हो तो आपको तो बागी इंडस्ट्री से भी ओफर आना शुरू हो जाती है पिछले दिनों सुनने माया है प्रभास और दिपिका पारुकों ने एक साथ किसी फिल्म में दिखाई दे सकते हैं अब इसी बात का कन्फरमेशन अभी तक किसी ने भी नहीं दिया है वैसे ये बात तो सलार के लिए अच्छी है किसी और की पबिस्ट्री, मार्केटिंग और जूटी अववाओं का फाइदा सलार को हो सकता है यानि बेगानी शादी में अब दिल्ला दिवाना वैसे कई फैंस किसी की खुबसूटी के दिवाने होते हैं पर चाहे फिल्म रिलील होग से पहले हो फिल्म की पोस्टर का दूद से अभिशे करना हो या दस-दस घटे फिल्म की टिकट के लियर लाइन में खड़े रहना और यह सब गुन साव टिंडें फिल्मों की ओइदिंस में बहुत ज्यादा होते है इतने स्यादा कि प्रभाद सलु और जुन्जजनी कांत, कमल हसन, मामुटी और मुहनला तो से कलाकारों के फैंस तो सारी हांदे पार कर देते हैं और वैसे भी हद में रहे कर किसी से प्यार नहीं किया जाता दोस्तो प्यार में हद से गुजर जाना मैंडिटरी है और शायद इसी बेपना प्यार की वज़े से साउट की फैंस को क्रेजी कहा जाता है बात करें इस फिल्म की तो इस फिल्म के इंतजार अब बहुत हुआ अब तो हर कोई ठक चुका है लेकिन वो कहते हैं ना सबर का फल मीठा यानी सलार होता है देखना दिल्चस्प होगा कि क्या सलार का इंतजार करना सही था या नहीं फिल्हाल मुझे दीज़े इजाज़त आप से फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के सार्थ तब तक के लिए खुश रही है हमारे चैनल को सुब्सक्राइब या ने थे पैसो से दिल्टिट कोई पर या सेट पर किसी आग्रे ने दिखाए हैं लखरे आखिर है कौन ये स्थाफ अगर आप भी इन सवालों की चवाब चान अचाते हैं तो इस वीडियो को और तक हमारे साथ परे रहे तोस्तों पैन इंडिया स्थाफ प्रभास किसी इंट्रोडक्शन के मौताज नहीं है इस समय उनके पास कई बड़े बड़े प्रोजेक्ट है जिन में से आजकल गुष सलार और आदिपुरुष को लेकर सबसे ज्यादा बिजी है ये पिलहाल उनकी सबसे बड़ी दो प्रोजेक्ट ह जिन में प्रभास का ध्यान इन दिनों लगा हुआ है जहां सलार को केजिय फेम निर्देशिक प्रशांत नील निर्देशित कर रहे हैं तो वहीं आदिपुरुष को बॉलिवद निर्देश अकॉम राउस बना रहे हैं इन पिल्गों की शूदिंग के अलावा प्रभास च उसके बाद प्रभास के पास संधी प्रेटी वांगा की स्वेदत भी है कि मुवी भी आज कल बहुत चर्चा में है कि प्रभास दीपचीस में होगी तो हज़ार पाइस की बीच में प्रोल पर आ जाए ये तो बात लिए उनके आने वाले प्रोजेक्ट की और उनके शेदू लेकिन इस वीचे इपास जिसमें सब को हैरान किया हुआ है और आप जाने के वार शायद आप भी हरान हो जाए वह है प्रभास की तीज उससे पहले आपको बता दे कि सलार राधी पुरुष्ट समेट अभी तक ही अपनी मूवी के लिए प्रभास अस्ती करोड रुपए की जिसका मतलब यह है कि प्रभास के और उसके बार आने वाली प्रभास के लिए रकम की मांग करेंगे। क्या आप जानते हैं कि ऐसा होते ही प्रभास साउच्पल्स अंदाशी में रश्टिकान की बाद हाईस पेड आक्र बन जाएंगे। प्रभास एक साल में आमत और पर त गायल जीर की सांसें उसकी दाहर से भी ज्यादा भ्यान करेंगे। इस वर नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्ती नहीं पाता। अरे बुरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाएंगे। खालात मुश्किल हो जाएंगे। और चीक-चीक कर तुमसे कहें कि तुम बुरी तरह हार चुके। क्या सालार में चाहेगा मिस्ति इंडिया का जादू? क्या सालार से हट गया है शुदी का रोल? किसे कास्ट किया गया है प्रशाद नील दौरा? जानने हैं इंस अभी सवालों के जब आप तो वीडियो के अंतक बने रहे हैं हमारे साथ मैं हूँ आपके उसकंदा उससान में ता पाच्छा कर स्वाकत करती हूँ प्रशाद नील की आने वाली फिल्म सालार में हाई ओर्टेज एक्षिन की तैयारी में लगे हुए हैं फिल्म की शूटिंग आजकल हैजरबाद में तेजगती से चल रही है जबकि प्रभास खुद भी सालार और आदे पुरुष के सेट के बीच चुदल बंदी कर रहे हैं सालार की शूटिंग इस साल के अंसे पहले पूरी होने की उमीद है आपको बता दें कि इस साल फिल्म में शृती हसन भी लीड रोल में नज़र आएंगी हाला की ताजा खबर तो ये है कि फिल्म में एक और लीड एक्टरस भी होने वाली है और मेकर्स पुसी की तलाश में ह लेकिन अब लगता है कि उनके तलाशिक एक्टरस पर आकर रुक चुकी है दरसल मेकर्स ने फिल्म के लिए मिनाक्षी चौधरी को फाइनल किया है मिनाक्षी 2018 में मिस इंडिया होल्डर रह चुकी है और वो दीरे दीरे तेलगों सीनेमा में भी बिजी होती जा रही है फिल अब 2022 के अन तक तो रिलीस नहीं ही होने वाली है यह 2020 की शुरुआत में ही बेशक रिलीस हो सकती है मिनाक्षी चौधरी आजकल रमेश वर्मा की निर्दीशन में बन रियाक्शन ड्रामा खिलाडी में एक्टर रवी तेजा के साथ स्क्रीन स्पे शेयर कर रही है और अब उ उन्होंने अपनी अगली निर्देशन वाली फिल्म के लिए जूनियर एंटियार को भी साइन किया है इसी बीच वो अपनी बहु प्रतिक्षित पिल्म KGF2 की रिलीस का भी इंतजार कर रहे है और इस फिल्म में लीड रोल में आपको बता ही है कि कौन है एक्टर यश जब पास रादा कृष्ण कुमार की रादे श्याम भी है जिसमें पूजा हेगडे मुख्य मुमे कामे हैं जो अगले साल सिनेमा घरों में दस्तक देगी फिल्म और स्टार्स के बारे में इसी कई और बात तक लिए आप जुड़े नहीं है हमारे चैनल के साथ आता और देखते करें यह हमारी आने वादे गायल जीर की सांसें उसकी तहार से भी ज्यादा भयानक होती है क्यों हो रही है मेकर्स को सलार की रूलीज की शंता क्यों जोर पकड़ा है प्रभास की शादी की स्टेक्योलेशन है शुती हसन को क्यों पसंद है और OGT से ज्यादा थी है जिकल जुलीज ऐसा काम करों की नाम हो जाए या फिर ऐसा नाम कमाओं की सुनते ही काम हो जाए जी हाँ इस लाइन को अगर कोई जी रहा है तो वो है इंडिया के आज की सूपरस्टार प्रभास और उनकी आने वाली फिल्म है अब उनकी आने वाली फिल्मों में ऐसा क्या खास है और इनके बारे में आज कल क्या क्या चरचाए हो रही है ये सब हम आपको बताएंगे इस वीडियो में मैं शुती बॉलिग्रा स्टूडियोस के इस वीडियो में आपका स्वागत करती है वो कहावद तो आपने सुनी होगी दूद का जला चाज भी फूप फूप कर पीता है कुछ ऐसा ही हाल है सलार फिल्म के मेकर्स का इस बात का पता चला कि सलार और केजी फूप बाक टुबाक शायद एक ही हफते में या शायद एक ही दिन रिलीज हो सकती है तो पहले तो खुश होने वाले मेकर्स अब इस बात से ही परिशान होने लगे है क्योंकि इससे पहले ना सिर्फ बॉलेवड बलकि इंडिया में जहां भी फिल्में बनती है वहां कि एक कड़वी सचाई रही है कि दो बिग बजट फिल्म में अगर एक साथ रिलीज हो तो नुकसान दोनों का होता है अब यही चिंता प्रेडूसर विजय के रगंदूर और हूम मेल सुन्स को हो रही है अब इससे पहले इस प्रोडक्शन हाउस ने कई सारी हिट फिल्म में बनाई है लेकिन इस बार का महाओल थोड़ा अलग है आपको क्या लगता है ऐसे समय में मेकर्स के लिए सही आप्शन क्या है आपकी उपीन इन हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईए प्रभास की उम्र लगभग 41 साल है और कहा जा रहा है कि शायद अगले साल वर शादी कर सकते हैं बैसे बता दे ऐसी बातों पिछले 6 सालों में कई बार हो चुकी है जब से बाहु बली फिल्म रिलीज हुई है लेकिन प्रभास ने भी अपने ही स्टाइल में कभी शर्मीने तो कभी बेबाक अंदास में इन बातों को खंडन भी किया और कभी कभी इन बातों पर चुप़े भी सादी अब इसे क्या क्यों और येंस में उत्सुपता बनाये रखने या बड़ी चालाकी से सुमड़ी में ऐसे सवालों से निकल जाना प्रभास का नाम इससे पहले इलियाना दिक्रूज और उनकी बाहुबली की कोस्टार अरुश का शर्टी से जुड़ चुका है अग देखते हैं आने वाली बिग बजट फिल्म के साथ वो कई बिग अनाउंस्मेंट करते हैं या नहीं हाली में एक इंटीवी के दौरान सलार आक्टर शुतिहासन ने कहा कि उन्हें OTT प्लाटफॉर्म से ज़्यादा थीटर में फिल्म में देखना पसंद है लेकिन अपनी इस बात को आगे ले जाते हैं वे वे कहती है कि अगर थीटर में फिल्म देखने के दौरान कोई डिस्टर्बिन्स हो तो शायद सबस्य अच्छा ऑप्शन घर में बैट कर मोबाईल या टीवी पर ही OTT प्लाटफॉर्म की जरीए फिल्म देखना है उनका कहना है कि जो experience थीटर में मिलता है उसकी तोलना आप किसी से नहीं कर सकते बात तो सही है 9 सितंबर को उनकी और विशे से तुपती की फिल्म लामबम रिलीज होने वारी है अब देखना दुल्चस्प होगा कि औरियंस इस फिल्म को पसंद करती है या वेल ट्राइ या खुश रहें फिट रहें और अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब है के जौन अबराहम होने वारे हैं सलार का हिस्सा सलार में क्यों शूती हसन नजर आएंगी प्रभास के साथ रुमांस करते हुए सलार के बाद प्रभास और कौन कौन से फिल्मों की कर रही हैं तैयारी प्रभास के आने वाली फिल्म सलार को लेकर फिल्म इंडास्टे में काफी चर्चा हो रही है डिरेक्टर प्रभास की ये जोड़ी अवश्य ही फिल्मी दुनिया में एक धमागा करने वाली है लेकिन दोस्तो इस फिल्म में प्रभास के साथ और भी कई करदार हैं जिस फिल्म की सकस्स का हिस्सा बन सकते हैं हाल ही में खबरे आ रही है कि बॉलिवुड आक्टर सूपरस्टार जॉन अबराहम को फिल्म की डिरेक्टर प्रशांत नील ने में विल्लन का किरदार निपाने का ओफर दिया है हाला कि दोस्तो इस बारे में कोई कन्फरमेशन ये पक्की खबर नहीं आई है जॉन अबराहम अगर सलार में विल्लन के रूप में देखने को मिलेंगे तो प्रभास और जॉन का आपसी टकर देखने में मसा आएगा ये टकर फिल्म में एक अलग तड़का डालने का काम भी करेगी लेकिन दोस्तो ये खबर अभी पक्की नहीं हुई है और जॉन अबराहम अभे अपनी आने वाली फिल्म अटाक के प्रमोशनल इविंस को लेकर काफी जादा बिजी है अब जॉन हमें विलन के अफ्तार में सलार में देखने को मिलेंगे या नहीं ये तो पता चल ही जाएगा सलार की रुमांटिक आंगल की बात करें दोस्तो तो प्रभास के साथ शृती हसन पहली बार सिल्व स्क्रीन पर नज़र आने वाली है दोस्तो पता दो कि प्रभास ने भी शृती हसन के बादे पर इंस्टेग्राम पर एक फोटो शेयर करते हुए हापी बादे विश किया था उन्हें और सलार की टीम में वेलकम किया था प्रभास ने ये भी लिखा था कि शुरती हसन के साथ काम करने के लिए वो काफ़ी एक्साइड़ है और ये एक्सपीरिंस उनके लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है सलार के दमाके के बाद प्रभास एक के बादे एक जबर्दस मुवीज लेकर आने के लिए तयार हैं प्रभास अपनी फिल्म रादे शाम के रिलीज होने के बाद सलार का धामाकत करेंगे और फिर अपनी कई सारी आने वाले फिल्मों की रेलिवेशन भी करने वाले हैं इन सब के बाद प्रभास ना अगश्मिन द्वारा डिरेक्ट की गई नई पिचर के शूटिंग के लिए तयार हैं जहां दिपेक अपधुकोन फीमेल लीट में रोल में नज़र आने वाली है जी हाँ दोस्तो प्रभास ने अपनी फिल्म आधी पुरिश की अनास्मिन भी कर दी है जो कि 11 अगश 2022 में थीटर्स में रिलीज होने वाली है यह एक 3D पिचर होगी जो कि होमकार द्वारा डिरेट की जाने वाली है और इस पिचर की मेजर सीन्स मुंबई में ही शूट के जाएंगे जोस्तों आप हमें कौन से बताईएगा कि आप प्रभास की कौन सी मुवी के लिए सबसे जादे गायल जीर की सासे उसकी तहाड से की ज्यादा भयान कोईगी तो सलार के पूस्टर में प्रभास के लोग कैसा चाएगा गायल जीर की सासे उसकी तहाड से भी ज्यादा भयान कोईगी जो नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता क्यों सलार एक मल्टी लिंग्वल फिल्म है क्यों है श्रुती हसन के करियर की ये सबसे बड़ी फिल्म बहुत ज्यादा मिलने वाली पबनिस रीक या सलार का खेल खराब करेगी मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ दुश्मन उसे तो मैं खुदने पटलूगा जी हाँ दोस्तों ये वाक ये सलार के बारे में शायद सच भी हो सकता है अब ये कैसे क्यों और कहां से आया ये हम आपको बताएंगे इस वीडियो में अब तो ये तय हो गया है कि आने वाले साल भर में जो चार फिल्में सबसे ज्यादा चर्चा में रहेंगी वो होंगी रादेशया, आर आर आर, केज़ेफ्टू और सलार ध्यान देनी वाली बात ये है कि चारो फिल्में साउथ इंडस्ट्री से आती हैं और एक और फिल्म जो इन फिल्मों के साथ कंपीट करेगी वो होगी आदी पुरुष अब इसे महस सईयोग समझे या पांच उंगलियां गी में डूबी होने कही कि सबसे बड़ी तीन बिग बजट फिल्में प्रभास की है और इन सारी बातों का इफेक्ट आपको सलार की पॉपुलारिटी पर होता दिखाई दे रहा होगा जैसे छिपकली को खीच-खीच कर मगर मच बनाने वाली कहावत है कुछ इसी तरह से सलार फिल्म की खबरे आती रहती है डारेक्टर आज इस पार्टी में गए प्रभास आज उस पार्टी में गए शुती हसन आज उसके साथ दिखाए दी ये फिल्म इस टेक्नोलोजी का इस्तमाल करे है आज दोने ये कपड़े पहने थे और ना जाने क्या क्या लेकिन experience लोग कहे गए खाने को ज्यादा मत पका ओवर ना वो जल जाएगा अभी फिल्म से तिनी ज्यादा expectation हो गई है कि एक छोटी सी गलती जो शायद अन्य फिल्मों के मामले में माफ भी हो जाए इस फिल्म को नुकसान पहुचा सकती है वैसे ये फिल्म किसी का फाइदा करा रही है और वोग और कोई नही फिल्म की लीड आक्टरिश शूती हसन का शूती हसन इसे पहले कई बिग बचट मूवीज में दिखाए दे चुकी है उनकी कई फिल्में हिट रही है और कई फिल्में फ्लॉब दी रही है अपनी professional life के साथ साथ वो अपनी personal life की वज़ा से भी चर्चा में बनी रहती है क्योंकि ये एक multilingual film है इसलिए ये पूरी तरह से हिंदुस्तान में प्रदर्शत होने वाली big budget film है शुती चाहेंगे कि ये उनके जिंदगी की सबसे बड़ी film साबित हो शुती ने बॉलिविट filmों में भी काम किया है लेकिन कुछ गिनी चुनी film छोड़के दोचिन के हिस्से निदाशा ही आई है जैसा कि हमने अब पहले भी कहा जरूरत से ज्यादा मिलने वाली publicity सलार का गेम बिगार सकती है कुछ दिनों पहले ही प्रभास और आरारार फिल्म की राइक्टर से स्राजर मौली फिल्म की रूरीज डेट की क्लाशस रूलेटड बात करने के लिए मिले थे हालाकि इससे कुछ होता दिखाई नहीं दिया अब ऐसी बाते रोज होंगी हर रोज अववाय जोर पकड़ेंगे और रोज शान्त भी होंगी यही तो फिल्म इंडस्टरी का कमाल है काम करने वाले चुपके से काम कर जाते हैं और बागी लोगों के लिए रह जाती है तो सिर्फ बाते ऐसी ही और मज़ेदार बात ही करेंगे अगले वीडियो में एक नाइट गायल शेर की सासे उसकी दहार से भी ज्यादा भयानक होती उस वर नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता क्या है सलार का मौजूदा स्टेटिस कौन सी अफवाई सच साबित हुई और कौन सी जूट फांस क्यू कर रहे हैं अपनी हदे पार सलार की इंतजार में सारे सवालों की जवाब आपको मिलेंगे आज इस वीडियो में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्कातियाई और मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ बॉलिग्राड स्टूडियो के खाश पेसकश में तो दोस्तो आए दन सलार फिर्म के बारे में कई अवाई कई सची जूटी बाते फैलती हैं यह यूं कहें फैलाई जाती हैं अब इसे मार्केटिंग स्ट्राटिजीज कहें या मुष्ट में मिलने वाली पॉब्लिसिटी कुछ भी कहें फिर्म की पॉपलारिटी के लिए य शायद इसी वज़ा से कुछ खामिया कुछ कमिया दिखाए दे तो री शूट होने के चांसे बढ़ गए हैं लेकिन यह बात तो पक्की है कि यह फिर्म के अपके कुछ समय पहले यह कुछ समय बाद रिलीज होगी और इस फिर्म से पहले प्रभास की एक और बड़ी फिर्म रादे शाम भी रिलीज होगी प्रभास की पॉपलारिटी को देखते हुए दोस्तों यह अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं की शूटिंग करने में कितनी दिकताया आ रही होगी क्योंकि आज शायद ही कोई ऐसा सेमा प्रेमी होगा जो प्रभास को नहीं जानता होगा और दोस्तों अगर वो से देख ले तो उनसे मिले बिना नहीं रह सकता अगर आप भी प्रभास के फैन हैं तो प्रभास की आने वाली फिल्म के बारे में जानकारी देने वाले इस वीडियो को जरूर लाइक कीजेगा अब दोस्तों जब बात हिंदुस्तान के सबसे बड़े इसे की हो रही हो तो अभाउ का बाजार गर्म होना बनता ही है तो छाहें अभाउ का बाजार मोवी का तक्राव होना लेकिन बात दोनों के सामने आया कि प्रभास अपनी को स्टार के साथ एयर फिर चाहें रादिशाम की आक्ट्रेस पूजा हेग्रे हो ये शलार की आक्ट्रेस शुती हसन। लेकिन ये भी सिर्फ एक अववा साबित हुई। हमने कई सोशल मीडिया साइट पर पढ़ा, इंटरनेट पर चल रहे कई वीडियो में देखा के बिग बॉस की कंटेस्टन रह चुकी दिव्या गरवाल प्रभास के फिल्म में बहुत ही इंपॉर्टन कारेक्टर प्ले करने वाली हैं। तो अब आपको क्या लगता है यह वाई कोइसिदेंस थी यह कुछ और आप अपने राहे में कॉमेस में जरूर बताएगा। इतनी जादा है कि बागी हाश्टाग डाउन हो चुके हैं। अब दोस्तों वैसे किसीने सही ही कहा है सबर कफल मीठा होता है। इसी बात के साथ हम आपसे लेते हैं विदा। गायल शेर की सासें उसकी तहार सेगी ज्यादा भयानक होगी। इसवर नाकाम्यावी को खले लगाना नहीं जानता। वो कभी तरक्की नहीं पाता। क्या बिग बॉस ओटीटी की विनर दिव्या अगरवाल नजर आ सकती है सलार में। यह अने वाली है प्रभास की सलार की खास बाते। अगरे प्रभास की अपकमिंग सलार की अनाउंसमेंट हुई है तब इसे फिल्म का डिजार है और इसके खासवाद यह है कि इसको डिरेक्ट करने वाले है वह है प्रशान नील जिन्होंने के जिया जैसे फिल्म को डिरेक्क किया है अब इसका सेगे बात भी उलेकर आ रहे ह और का जा सकता है कि जब दो आइटम वांग एक साथ फटेंगे तो क्या कुछ होगा तो प्रभास और प्रशान नील का मिलन कुछ इसी तरहकार से मस्तार देखने को मिल सकता है हमें परदे पर और अब इससे जूरी एक खबर सामने आ रही है पहले तो आपको बता दे कि प् जब आपको जब जबते जीती है एक अलगी तरह की वह लाइमलाइट एंज्डोइ कर रही है हर जगा सुरुख्यों में बनी हुई है तो हो सकता है कि उनका डेब्यों होने जा रहा है और डेब्यों भी सोचिए किस्मत तोचिए कितनी अच्छी है कि सीधा साउड के सूपर प्रभास की तरह करेंगे तो यह उनकी ने बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही मोका होने वाला है आने वाला साइम बताएगा कि हुआ कि होगी होगी या नहीं इसके रावा आपको बता दें सलार का क्या मीनिंग है इस बारे में प्रशाद मीन ने बताय था कि सलार का मतल प्रेटियों के हाथ में गम थी और बहुती जादा स्टाइलिश वो लग रहे थे तो दो उस्तों बहुत कुछ खास होने हाला इस पर में लडाई में कौन पहले मारता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता तो शेर से वन नफरत करते हैं उसका कुछ नहीं बिगार सकते ना इसलिए दयावया के भाशन छाड़ते हैं अखिर कितनी बड़ी हिट होगी सलार क्या ये फिल्म प्रभास के हॉलिवुड के दर्वाजी खोल देगी और फिल्म का इस वक्त क्या स्टेटिस है हलो दोस्तों अगर आप भी प्रभास की आने वाली फिल्म सलार का इंतजार करते करते ठक चुके हैं तो इस वीडियों को देखिए और अपने ठकान दूर करिए बॉली ग्राद स्टूडियोज आपके लिए लेकर आया है एक आने वारी फिल्म के बारे में करिस सारी जान का रिया आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ हमिश्का जागी खास तोर पर ठेयरिटिकल रिलीज के लिए बनी फिल्म सलार अप चर्चा में है पर सलार क्यूंकि इस फिल्म में डार्क स्ट्रीन ठीम तेकनोलरजी इस्तमाल की जाएगी इस तेकनोलजी ले आनका स्टूर कर ठास तार पर डिरेक्टर रिस्टिफर नॉलन पे फिल्मों है सालों पहले आई फिल्म, मैट्रिक्स और उनके अन्ने पाच में भी ये टेक्नालोजी यूज़ हुई थी और दोस्तों बैटमेंट ट्रायालोजी को कौन भूल सकता है माना चाह रहा है कि DCT टेक्नालोजी यूज़ करने वाली सिलार पहली हिंदुस्तानी फिल्म होगी आप दोस्तों ओर्डिन्स इस पर किस तरह सर्याट करेंगे इसका अंदासतों लगाया नहीं जा सकता है लेकिन सबके लिए ये कुछ अलग एक्स्पीरिस साबित होगा बात करें प्रभास की तो वो अब पूरे एश्या में पॉपिलर हो जगे है उनकी फिल्मों का इंतजार सर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बलकि जापान, साउट कोरिया और इंडोनेशा जैसी कई देशों में ब्रेस अबी से किया जा रहा है हमने इससे पहले पिक कई फेमर्स सेचन सूपस्टार को हॉलिवड में नाम कमाते हैं और फेमर्स दे होते हुई देखा है शायद ये फिल्म प्रभास की जिन्दिकी की वही फिल्म साबित हो सकती है जिससे उनके लिए हॉलिवड के दरवास ही खुल जाएंगे लेकिन दोस्तों ये देखना भी दुछश्प होगा कि क्या प्रभास हॉलिवड में काम करना चाहेंगे या नहीं इससे पहले कई इडियन सूपस्टार को हॉलिवड से कही रोल-फर हुए हैं लेकिन दोस्तों उन्होंने ऊलिवॡ में काम करने शे मना कर दिया बाद अगर दोस्तों सलार से जुड़ी उठने वाली अवाव की करें तो दोस्तों एक खबर ऐसी पी आई है कि बिग बॉस 15 की कंटेस्टन रहे चुकी दिव्या गरवाल को इस फिल्म में कास्ट किया गया है इस बाद से दिव्या के फान काफी खुशार मेसेज़स और वीडियोस के जईयोस बाहरे में पोस्ट करते रहते हैं लेकिन अभी तक मेकर्स के हवाले से कोई भी ओफिशल स्टेटमेंट रिलीज नहीं हुआ है और दोस्तो अभी यह सच है यह सिर्फ एक अफवा और अदरी अफवा है तो इस अफवा के पीछे का क्या राज का और क्या कारण है यह तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा फिर्म की शूटिंग इस वक्त चल रही है हाला कि पंडामिक सिचुएशन और अन्ने कारणों की वज़ा से शूटिंग ने धिले होता रहा है लेकिन दोस्तू फिल्हाल फाINO स्टेज पर पहुँwn चुखी है फिर्म फ्रिशान नیलके निर्देशन बन रही इस फिर्म से मेकर्स का साथ साथ southern को भी काफियू हुमिते हैं इस फ़न के मेरिकर सी केज अप फ़म के निरमाता भी है तो दोस्तो रिकार्ड तोड कमाई भी आशा करना तलग नहीं होगा तुम का कितना भी बंग बजट क्यों नहीं हो जब तक फ़म दर्शुक को कदल नहीं छू रहती तब तक फ़म को कुछ नहीं का जा सकता तो तो एक बार आपने दिल जीत लिया तो दोस दोस के बाद वाक्स ओफिस जीतना मुश्किल नहीं है क्या डबल रोल में नजर आएंगे प्रभास कुंस्ट रलार में कौन सी बॉलीवूर अभी नेतरी का दिलाया प्रभास पर क्यों कर रही है शूती हसन अपने इंस्ट्रग्राम अकाउंट पर अपने को स्टार को थैंक्स नमस्कार बॉलुक्रट स्टूडियो में एक बार फिर आप सब का स्वागत आज हम आपको बताने जा रहे हैं सलार मूवी से रिलेटेट इस इस इंट्रस्टिंग बाते बाहु बली से पेम पाने वाले साउस अक्टर प्रभास ने मिला लिया है अब केजियो फिल्म के डारेक्टर प्रशान सुनील से हाथ जी हाँ जल्दी प्रिस्टान सुनील की निल्देशन में बनने वाली सलार फिल्म में लीज रोल में नजर आएंगे प्रभास इस फिल्म में और डाक्टर किरदार निभाते नजर आएंगे वहीं बताया जा रहा है कि सलार फिल्म में मचने वाला है जबल धवाल क्योंकि आने वाली से action fucked film में प्रभास एक नहीं बलकि दो करदार करते नजर आएंगे जहां उनका एक करदार तो specific mechanic होने वाला है वहीं दूसरे करदार में प्रभास एक aged man के करदार में निभाते नजर आएंगे और ऐसा वो किसी फिल्म में पहली बार करने जा रहे हैं अगर ये बात सच निकलती है तो भाई फिर तो फिर्म देखने में और भी ज्यादा मजा आने वाला है हमारे दर्शकों को वही फिल्म में तो वेरी होट और चामिंग अक्ट्रेस शूती हसन भी प्रभास संग में लीड में नजराने वाली है और हाल ही में शूती हसन ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से एक पोस्ट जारी करते हुए प्रभास को कहा है ठैंक्स और इसके पीछे की वज़ा रही लंच बॉक्स जी हाँ वेडनस जे यानी 8 सप्टेंबर को प्रभास ने शूती हसन को एक खाने से भरा लंच बॉक्स पहुंचवाया जिसमें बिर्यानी, दाल, राइस और कई तरह की सब्जिया थी जिसे देख आप सब के मुह में पानी आ जाएगा क्योंकि भाई नाम लेते समय जी मैं तो खुद को रोप नहीं पा रही हूँ अब इतने स्वादिस्ट भोजन मिलने पर को शुक्रिया तो करता है और ऐसे प्रभास पहली बार नहीं कर रहे हैं पहले भी कई बार शूती के लिए लंच बोक्स भिजवा चुके हैं जहां एक तरफ प्रभास शूती को खाना भिजवा रहे हैं वही दूसरी और बॉले मुट की एक और कुईन का दिल आ गया है हमारे प्रभास पर आप समझी गए होंगे हम किसकी बात कर रहे हैं जी हां कंगना रणौत की जिने हाल ही में रिलीज हुई फिल्म थालाईवा के लिए काफी पसंद किया जा रहा है अपने लेटेस इंटर्विव में सवाल का जवाब देते हुए कंगना ने कहा है कि वो साल्थ सूपस्कार प्रभास के साथ वापस के काम करना पतन करेंगी जिसके लिए वो डिरेक्टर तूरी जगर्नाथ को कह चुकी है कि अगर प्रभास मेरे संग काम करने को तैयार हो दुबारा तो जरूर बताएं जिनने नहीं पता है उन्हें मैं बता दू कि बॉलिवुड फिल्म अक्टरिस कंगना रनाथ इससे पहले 2009 में आई तूरी जगर्नाथ की फिल्म एक निरंजन में प्रभास संग काम कर चुकी हैं और दर्शकों ने इस फिल्म को भी काफी पसंद किया था तो देखना है कि जहां शक्धा का पूर और जल्द ही दीपिका संग दिखने वाले हैं प्रभास वही क्या एक बार फिर कंगना संग नजर आएंगे बाहु बली तब तक के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप रभास और कंगना की जोड़ी को स्पिर से देखना पसंद करेंगे बिस स्क्रीन पर और इसके साथ ही हमारी वीडियो को लाइक करेंगे गायल फिर की सांसें उसकी तहार से भी ज्यादा भयानत होगी क्या है सलार का मतलग क्या फिल्म बें प्रभास निभाते दिखेंगे विलन के राइट हैंड का किर्दार कौन से फिल्म में ज़ल्द ही आ रही है प्रभास की नमस्कार बालीक्येट स्टूडियो में एक बार फिर आप सब का स्वागत हम आपको बताने जा रहे हैं सलार मूवी से रुलेटेट कुछ इंट्रस्टिंग बाते जैसे आम इंसान की जीवन में कई यादे अपनी अलग छाथ छोड़ जाती हैं वैसे ही फिल्मों में दिखाई किरदार भी आम लोगों के दिलों में अपनी एक अलग छाथ छोड़ जाते हैं जैसा 2015 में आई SS राजा मॉली की फिल्म बाहु बली ने किया और तभी मैं भी प्रभास का जिक्र करने से पहले उनकी इस फिल्म का जिक्र कर देती हूँ पर एक कलाकार के लिए भला इससे अच्छा अप्रिसियेशन और क्या होगा बाहु बली फिल्मों के बाद जहां प्रभास का ग्राफ बढ़ता ही चला गया वहीं दूसरी और साहु से कहीं न कहीं उनकी एक्टिंग करियर पर थोड़ा नेगेटिव असर पढ़ता था पर फिर भी किसी ने उनकी काबलियत पर शक नहीं किया तभी तो साहु के बाद भी एक के बाद एक बहां डारेक्टिर्स की फिल्म में प्रभास को मिलती चली जा रही है जी हां जल्धी, राधेशिया, मदीपुरुश और प्रशान नील के निर्देशन में बनने वाली सलार फिल्म में नजर आने वाले हैं प्रभास बात सलार फिल्म की करें तो पहले तो मैं आपको सलार का मतलब समझा देती हूँ दरसल सलार का मतलब होता है सेना पती सर्दार और प्रशान नील की भाशा में कहें तो राजा का राइट हैंड इसी के साथ प्रशान ने ये भी कहा कि सलार में प्रभास का किरदार देहध हिंसक है खलनायक जितना मजबूत होता है उसकी विरासत और होसला उतना ही मजबूत होता है जोसे परदे पर दिखाया जा सकता है विलन नहीं पर विलन से कम भी नहीं ऐसा होने वाला है प्रभास का किरदार और सलार का असल मतलब भी तो टाइटल और डिरेक्टर के कहने से ये तो लग रहा है कि फिल्मे वो आइलिंट प्रभाश शायद विलन तो नहीं पर विलन से कम भी नहीं होने वाले हैं इस फिल्मे और शायद वो विलन के राइट हैंड का काम करते देखेंगे जो कुछ साल पहले 2005 में आई फिल्म अपहरण की याद दिला देगा जिसमें आज़े देवगन की भूमिका का कुछ कुछ असर आने वाला है सलार फिल्म केर में प्रभास की किरदार को देख सकते हैं पर अभी इस सोचा है प्रभास के करदार के लिए तब तो के लिए आप हुए कमेंट बॉक्स में बताए कि आप प्रभास को अपहरण के अज़े देवगन की करदार में देखना पसंद करेंगे और इसके साथ ही हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें चानल को सब्सक्राइब करना ब इस वर नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता क्यों फिल्म जोती का दिखेंगी क्या होने वाला है फिल्म में श्रूती हसन का किरदार कैसा लार एक रिमेक फिल्म होगी नमस्कार बॉलिग्रेट स्टूडियो में एक बार फिर आप सब का स्वागत आज हम आपको बताने जा रहे हैं सलार मुवी से रिलेटेड कुछ इंट्रस्टिंग बात है साथ सूपरस्टार प्रभास की आने वाले साल में लगातार कई फिल्मे लाइन में लगी हुई हैं रिलीजिंग के लिए जिसमें राधेश्याम, अधिपुरुष और डिरेक्टर प्रशान नील के नया डिरेक्शन में बनने वाली सलार फिल्म भी लाइन में आ चुकी है जी हाँ आने वाली सलार फिल्म से प्रभास तैलेगू सिनेमा में अपना डेब्यू करने जा रहे हैं जब से फिल्म सलार से प्रभास का जबर्दस लुक सामने आया है तब से दर्शकों में फिल्म को देखने के लिए और भी ज्यादा एकसाइटमेंट देखी गई है फिल्म में पहली पर प्रभास और शूती हसन की जोड़ी को बड़े परदे पर देखा जाएगा और इस फिल्म में शूती हसन एक जोर्नलिस्ट का किरदार निभाते हुए नजर आ सकती हैं पर अभी तक इस पर कुछ ओफिशल अपडेट अभी तक सामने नहीं आई है इस फिल्म से एक और अदाकारा का नाम जुड़ रहा है और वो है साल 1997 में बॉलिवुड के फिल्म डोली सजा के रखना से डेब्यू करने वाली एक्ट्रेस जोतीका का जो अब आने वाली फिल्म में प्रभास की बेहन का रोल करते हुए नजर आ सकती है जोतीका तमिल तेलगू हिंदी इंड़स्ट्री में काम कर चुकी है और अपना अच्छा खासा नाम भी बना चुकी है उन्हें वाली टेगोर खुशी मौजी जैसी फिल्मों में देखा गया है सलार में उनका रोल होगा या नहीं वो इस फिल्म का हिस्सा होती भी है या फिर नहीं इसकी कन्फरमेशन मेकर जवारा अभी तक नहीं की गई है तो देखते हैं कि जोतीका इस फिल्म का हिस्सा होती है या फिर नहीं बात फिल्म सलार की कहानी की करें तो कुछ समय पहले खबरे काफी तेजी से बढ़ रही थी कि आने वाली फिल्म 2014 में आई कंणर फिल्म उग्रम का रीमेक होने वाली है और सबसे मज़े की बात तो ये है कि उग्रम फिल्म भी प्रशान नील के निर्देशन में बनी फिल्म थी और इस फिल्म से उन्होंने अपना डेब्यू किया था पर इस बात से सलार फिल्म के डारेक्टर प्रशान नील ने साफ मना कर दिया है उनका कहना है कि सलार फिल्म के कहानी एकदम नहीं है और जो सिर्फ उन्होंने प्रभास के लिए लिखी है तो देखना है जब फिल्म सलार आती है तो क्या उसमें कुछ हिस्से उगरम के होते हैं या फिर सच में ये फिल्म एकदम आलग और जबरदस होने वाली है सब तक एलए आप हमें कमेंट बोक्स में बताएं कि आप को आने वाली फिल्स सलार के लिए कितनी एक्साइटमेंट है और इसके साथ ही हमारी वीडियो को लाइक करें, शियर करें क्या सलार और केजीएफ चाप्टर टू का क्लाश होगा? केजेफ चाप्टर टू को सलार के साथ कंपेर क्यों किया जा रहा है साउथ इंडियन फिल्म इंडास्ट्री की इन दिनों बड़ी फिल्मों में छिड़ गई है जंग हाला कि ये एक friendly competition है लेकिन फिर भी ये देखना बहुत interesting होने वाला है कि इन दोनों फिल्मों में से इस खमासान race का बादशा कौन से फिल्म बनती है सलार और केजेफ टू की तूलना करी जा रही है क्योंकि दोनों में ही काफी similarities है लेकिन इनी similarities को पार ले जाकर कौन से फिल्म बॉक्स ओफिस में ज्यादा बड़ा धमाका करती है यही होगे इस picture की achievement सबसे पहले हम similarity की बात करे तो दोनों ही फिल्मों को प्रशांत नील ने डिरेक्ट किया है वैसे तो प्रशांत नील साउथ इंडियन फिल्म इंडास्ट्री में काफी समय से ही मूवीज बना रहे है लेकिन KJF चाप्टर वन के साथ जो बॉन बॉनों ने फोड़ा है वही से प्रशांत नील को सब इतना ज्यादा पसंद करने लगे है इस वज़े से KJF चाप्टर 2 के लिए भी लोग दिवानों की तरह इंतिजार कर रहे है लेकिन इस रेश में अब एक और फिल्म ने अपना नाम लिखवा दिया है जो है सलार सलार भी प्रशांत नील द्वारा डिरेक्टर फिल्म है और ये भी एक वज़ा है कि लोग इन दोनों मूवीज को कमपैर कर रहे है दोनों के सिमिलारिटीज में भुवन गौड़ा का भी नाम आता है भुवन गौड़ा सलार और केजिफ लिम सीडीज के सिनेमाटगराफर है के साउथ इंडियन फ्रल्म इंडास्त के बेस्ट सिनेमाटगराफर में से एक है और उनकी पिक्चुराइजेशन और सिनेमाटगराफि के लेवल को चूपाना काफी बड़ी बात है केजेफ चाप्टर वन में इतनी रियालिस्टिक और जबरदस सिनेमाटोग्राफी के बाद भुवन गाउडा को बहुत तारीफे मिली और सलार में भी भुवन गाउडा ही सिनेमाटोग्राफी करने वाले है बाद सिर्फ यही खतम नहीं होती क्योंकि सिमिलारिटीज की लिस्ट में प्रोडक्शन हाउस भी शामिल है केजेफ चाप्ले टू और सलार दोनों को ही होमले प्रोडक्शन कंपनी बवारा लॉंच किया जाने वाला है दोनों ही कितने बड़े प्रोडक्श है यह हम सभी जानते हैं इसलिए इन दोनों फिल्मों को कंपैर किया जा रहा है दोनों नसे कौन सी पिक्चर बॉक्स ऑफिस के चार्ट्स को फोड़ती है यह देखना काफी ज्यादा एक्साइटिंग होगा इन दोनों फिल्मों की तूलना करने का एक और बहुत बड़ा कारण ये भी है कि South Indian Film Industry के दो बड़े सितारे इन दोनों फिल्मों के लीड आक्टर है KGF Chapter 2 में हमें दिखने वाले है यश वही सलार में प्रभार और इन दोनों को ही आक्टर अवतार में देखना काफी इंटरस्टिंग होने वाला है अब इन दोनों फिल्मों में ये healthy competition वाली race में जीत किसकी होगी ये देखना बहुत इंटरस्टिंग होने वाला है तो उसी के साथ वीडियो को करती है लाइक हमारे चानल को करती है जो सी कह आप सी सी कह क्या किसी फिर्म के का वो रंग और हलके से बीर्ड लुक में नजर आ रही है महीं दोस्तों पोस्टर में मिडल एज मान दिखाई दे रही है जो कि हाथ में बंदू के लिए बैठे हैं और आसपास इतना जादा दूआ है और इतनी जादा इंटेंसिटी है कि मानो अपने सभी दुश्मनों को अभी उन्होंने धीर कर दिया हो लेकिन जिस तरह से फिर्म की कहानी सामने आ रही है और प्रभास का लुक दिखाया जा रहा है उससे कहीं न कहीं इस बात की अववा मारकेट में काफी जादा जोर पकड़ रही है कि एक आम किसान की कहानी सलार में दिखाया जाने वाली है दोस्तों कुछ साल पहले रिलीज होई प्रभास की फिल्म रिबेल में प्रभास का लुक डबल रोल दिखाया गया था जहां वो एक में दोस्तों जहां एक डॉन के किरदार में थे महीं दोस्तों दूसरी तरफ एक आम गाओ के आदमी थे जिसने डॉन बनकर अपने गांग में बेज़ दिया जाता है खबर निकालने के लिए अब दोस्तों अववाई उठ रही है कि यही कहार है कोमल थे घायल शेर की सांसें उसकी तहार से भी ज्यादा भयानक होगी सालार को लेकर उठ रही अववाओं की आखिर क्या है सच्चाई सालार ने कैसे बढ़ा इशू की हसर की बॉल बुट में मुश्किल उसर नाकाम्यावी को कले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता फिल्में एक और बेहदी उम्दा कलाकार है तो दूसरी और एक बेमिसाल डिरेक्टर प्रशान्द और प्रभास पहली बार एक साथ काम करते आएंगे नसर्थ फिल्मेकर्स ने इस साल जानवरी में इस मूवी का फर्स्ट पोस्टर रिलीस किया था रिपोर्ट की माने तो इस फिल में प्रभास डबल रोल में नजर आएंगे जहां मुवी में एक और प्रभास की कमाल की आक्टिंग लोगों से नहीं संबल दी ऐसे में डबल रोल वो भी इंटेंस डाक थ्रिलर आक्शन सागा मुवी आएगी तो क्या ही आलम होगा इस बात को तो कहते हुए ही रोंग टे खड़े हो जाते हैं प्रभास का ऐसा अफ्तार आज से पहले किसी भी मुवी में नहीं देखा गया है बीच में इस मुवी को लेकर कुछ अफ़ाएं उठी थी कि इस मुवी में विलन के रोल के लिए जौन इब्राहीम को अप्रोच किया गया है मगर फिल्म के डिरेक्टर ने प्रेस इंटर्व्यू में इस बात से साफ इंकार कर दिया था और ये भी कहा था कि इस मुवी में विलन का रोल कुछ खास एहम नहीं होगा तो मानव जा सकता है कि शायद प्रभास खुद ही एक रौ आक्टर फू टू टू बी अविलन का रोल निभा सकते हैं इस मुवी से जुड़ी एक अफ़ा ये भी थी कि ये प्रशान नील की ही एक मुवी उग्रम का रीमेक है मगर डिरेक्टर ने इन अफ़ाओं को खारिच करते हुए स्टेटमेंट दिया कि ये मुवी पूरी तरीके से उरिजिनल कंसेप्ट पर बेस्ट है इस मुवी के लिए प्रभास ने रिजिमने हेवी वेज के साथ काफि एक्सराइस की तागी वो खुद को इस रोल में काफि बहतर तरीके से धाल सके इस मूवी में प्रभास के लुक्स और मूवी स्टोरी को जाएं एक तरफ काफी ज़ादा पसंद किया जा रहा है वहीं दूसरी और कुछ लोग एक बात से काफी खफा है होमबले फिल्म्स कन्नडा बेस्ट फिल्म प्रडाक्शन इंडस्ट्री है फैंस का कहना है कि अपने कन्नड आक्टर्स के साथ काम करने की बजाए और कन्नड फिल्म इंडस्ट्री को प्रमोट करने के बजाए वो एक आउटसाइडर यानि कि तेलगू सूपरस्टर प्रभास के साथ काम कर रहे है फिल्मेकर सिर्व अपना फायदा और पैसे कमाने का सोच रहे हैं आखिर में इस आउट्रेज को शांत करने के लिए इस फिल्म को ओरिजिनली कंणर और तेलगू में शूट करने का फाइनल किया गया है प्रभास से थोड़ी सी नजर हटा आए तो फिल्म की लीडिन अक्ट्रिस के तोर पर शूती हसन को कास्ट किया गया है एक इंटर्व्यू के दौरान शूती हसन से उनका सालार फिल्म में किस तरह का एक्सपिरियंस रहा और प्रभास के साथ उनका कैसा ताल मेल रहा ये सवाल पूछा गया था शूती हसन ने जो जवाब दिया वो कही न कहीं बॉल्लिवूड में कोल्ट कोंट्रोवर्सी क्रियेट कर चुका है शूती हसन ने साउथ इंडिस्ट्री के सभी टॉप अक्टर्स के साथ काम किया है सिवाई प्रभास के इस फिल्म के बाद उनकी इस विशलिस्ट पर भी टिक लग जाएगा इंटर्वी के दोरान इस सवाल का जवाब देते हुए शूती हसन ने प्रभास की जम कर तारीफ की हाला कि प्रभास की सभी फिल्मों की अक्टर्स उनकी हमेशा जम कर ही तारीफ करती है लेकिन काफी serious अंदाज में शूती हसन ने ये statement दी कि प्रभास दिल के बहुत अच्छे इंसान है कई सारे actors ड्रामा करते हैं कि वो down to earth और genuine है लेकिन असल जिंदगी में उनका असली चहरा कुछ और ही होता है लेकिन प्रभास सच में दिल से काफी जादा अच्छे हैं और अभी तक जिन जिन फिल्मों में उन्होंने काम किया है उसमें से प्रभास उनके लिए best actor सावित हुए है South industry के regional star की इतनी तारीफ करते हुए शूती हसन ने Bollywood के कुछ popular stars का दिल तोड़ दिया जिसके बाद से खबरे आ रही है कि शूती हसन की upcoming projects और endorsements भी cancel हुए है हाला कि किसी भी तरह से शूती ने अपने statement वापस ना तो ली ना है किसी तरह का modification उन्होंने अपनी statement को लेकर justify किया है अब आगे देखना दिल्चस्प रहेगा कि सालार फिल्म से शूती हसन की popularity बढ़ती है या फिर उन्हें statement की जिम्मदारी उठानी पड़ती है बात फिल्म की करे तो अभी तो सिफ अनुमान लगाया जा सकता है और जितने जादा अनुमान लगाये जाएंगे फिल्म के लिए curiosity उतनी जादा बढ़ेगी अगले साल अपरिल तक ये सबर हम सभी को बनाए रखना होगा देखते हैं कि आगे रिनसेंट प्रिबास का extreme violent look दर्शकों को कितना पसंद आता है आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे like शेर जरूर करें और अपने कीमती व्यूज हमारे साथ comment section में जरूर शेर करें हमारे चानल को subscribe करना ना भूले Welcome कैसे हो बतीजे अपने चाचा से बहुत नाराज है न क्या गरें इसी का नाम जिन्दगी है कोई मरता है तो कोई जीता है मुझे मारना चाहता है अपने जीता है क्या है शूती हसन का सलार में किरदार कितना चार्ज कर रही है शूती हसन सलार फिर्म के लिए कौन से डांस नंबर पर परफॉर्म करती नजर आ रही है शूती हसन हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चानल बॉलिग्राद स्टूडियोस के फ्रेश न्यू वीडियो में जहां आपको मिलेंगी फिल्मी जगत से तूड़ी सभी लेटिस्ट अपडेट्स, टॉप कॉंचुवर्सीज और हाट गॉसिप्स प्रभाज की मोस्ट अंटिसिपेटर मूवी सलार को जल्द ही अगले स्टाल रिलीस कर दिया जाएगा सलार को डिरेक्ट कर रहे है केजेफ के सूपर हिट डिरेक्टर प्रशांत मीव फिल्म को लेकर फैंस की बीच में काफी ज्यादा बेसबरी है इसलिए हर कोई फिल्म को लेकर हर दिन नई नई फैंथियरी सोशल मीडिया पर डालता रहता है इस फिल्म को लेकर कई सारे अफ़ाए भी हर दिन सुनने को मिलती है इससे पता चलता है कि फिल्म को लेकर लोग कितने ज्यादा क्यूरियस है मूवी में भी कई सारे बदलाव हो रहे है जिस वज़े से हर दिन एक नई कहानी सुनने को मिलती है सलार एक पान इंडिया फिल्म है इस पर्म को पाच अलग-अलग भाशाओं में रिलीज किया जाएगा इस पर्म में शूती हसन एक लीडिंग आक्टिस के रोल में नज़राएंगी आज के हमारे खास वीडियो में हम सलार फिल्म से अपने करियर को एक लेवल अप पर ले जाने वाले है एक तरफ जहां सलार फिल्म के पोस्टर में स्टूपर स्टार प्रभास को देख कर ओडियन्स फिल्म को लेकर एक्साइटेड हो रही है वही शूती हसन का रोल भी काफी इंटेंस और बोल्ड नज़राने वाला है ओमले प्रड़क्शन्स ने शूती हसन को उनका बिर्द्दे विष करते हुए एक पोस्टर रिलीज किया था और जिसमें उन्होंने शूती हसन का सलार फिल्म में होने का कनफर्मेशन दिया था बॉलिवुड में भी अपना कमाल देखा चुकि शूती हसन सलार फिल्म में किस किरदार में नज़राने वाली है ये फैंस काफी ज्यादा टाइम से जाना चाहते हैं तो दोस्तो चली आपको बताते है कि शूती हसन का किरदार फिल्म में किस तरह का नज़राएगा सलार फिल्म में शूती हसन एक जुर्णालिस का किरदार निभाने वाली है एक तरफ प्रभास का किरदार अंडर वर्ल्ड से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है वही शुती हसन जुर्णालिस के किरदार में नज़राने वाली है तो automatically दोनों का connection किस तरह से बैठेगा ये स्वाफ निजारा रहा है एक love story के तौर पर दोनों को उस साथ में देखा जाएगा जहां शुरुती हसन investigative journalist के तौर पर सलार यानिकी प्रभास का परदाफाश करने के लिए अपनी identity छुपाएगी और आखिर में दोनों एक दूसरे के प्यान में पढ़ जाएगे फिल्म एंड तक बहुत intense action से भरी हुई निज़राने वाली है जुसमें शुरुती हसन भी high voltage action करती हुई देखी जाएगी जब फिल्म इतनी बड़ी है और इतना बड़ा superstar हो वही high paycheck होना तो बनता है सलार की heroine यानिकी शुती हसन भी इस फिल्म के लिए काफी बड़ा amount चार्ज कर रही है शुती हसन की life में सलार एक career changing और life changing movie होने वाली है फिल्म के लिए शुती हसन ने एक करोड रूपिये चार्ज किये है आज से पहले अपनी किसी भी फिल्म के लिए उन्होंने इतना बड़ा amount चार्ज नहीं किया है तो जहां के high often stunts दिखाई देने वाले है वही फिल्म में शुती हसन सूपर डांस करती हुई भी निज़राएंगी जहां फिल्म को पाच अलग-अलग धाश्रों में रिलीज किया जाएगा वही हिंदी और टमिल सॉंग्स के लिए शुती हसन खुट डांस परफॉर्मंस करती हुई निज़राएंगी और ये भी एक वज़ा है कि शुती हसन फिल्म के लिए एक करोड रुपिय चार्ज कर रही है देखते हैं कि ये सब शुती हसन की लाइफ में क्या ऐसा चेंज लाता है ये सब बना सलार से प्रभास का कनेक्शन क्या रौकी भाई और बाहुबले की बीच अटकी हुई थी ये फिल्म क्या है प्रशायंत नील की फ्यूटर ब्लानिंग जहां आपको मिलेंगी फिल्मी जगत से जुड़ी सभी लेटिस अपडेट्स, टॉप कॉण्रिवर्सिस और हॉट गॉसिप्स वह भी मेरे आनी शुती के साथ बोक्स ओफिस के बाहुबली प्रभास अब बॉलिवड में अपनी पहचान बनाते जा रहे हैं बाहुबली के बाद से हिंदी सिनेमा में भी प्रभास एक जाने बाने कलाकार बन चुके हैं पैन इंडिया प्लाटफॉर्म के जरीए अब उरीजनल सिनेमा में स्ट्रीम सिनेमा बनने की पूरी तैयारी में है बाहुबली के बाद बॉलिवड आक्टि शद्धा कपूर के साथ प्रभास की ब्लॉगबस्टर फिल्म साहों ने पूरी इंडस्टी और हिंदी ओर्डियन्स का ध्यान अपनी तरफ सीचा था सूपर डांस मूवज, आक्शन सीन्स और प्रभास का आटिट्यूद सभी को काफी पसंद दिया था हर बार फिल्मों में प्रभास का एक नया अफ्तार सामने आता है हर फिल्म में अपने किरदार में प्रभास इस परह से घुश जाते हैं तो इस पता ही नहीं चलता कि प्रभास आक्टिंग कर रहे है लगता है जैसे कि ये प्रभास की ही परसनालिटी है इसलिए डिटेक्टर्स को भी प्रभास के साथ काम करने में और नई-णई कैरेक्टर के साथ एक्सपरिमेंट करने में काफी मज़ा आता है ऐसा ही एक बड़ा एक एक्सपरिमेंट किया है केशिव प्रिशांत नीले प्रिशांत नीले की नेक्स फिल्म सालार में प्रभास को एक नेवर सीन बिफोर लुक में दिखाया जाने वाला है फिल्म के पोस्टर जब रिलीज किये गए थे उसी के नीचे टाग लाइन थी इस लाइन पही अंदाजा लगाया जा सकता है कि फिल्म में कितना ज्यादा अग्रेशन इस बार दिखाया जाने वाला है प्रभास ने पहले भी फिल्मों में बोर्ट इंटेंस लुक अपनाया है मगर इस बार पूरी फुल्म ही अग्रेशन और इंटेंसिटी के डिगर गूमने वाली है एक poster में प्रभास ब्लाक संग्लासस में यंग रेबल स्टार की लुक में वॉक करते वे दिखाया गया है तो वहीं दूसरे में मुचों के साथ प्रभास का मिडल एज लुक दिखाया गया है जहां वो हाथ में राइफल ये संदाज में बैटे हैं जैसे कि he is the king of the world प्रभास कासी शान दिखाये गए हैं बावजूद इसके प्रभास के गरेक्टर के इंटेंसिटी उनके एक्स्प्रेशन स्मोस्टर के लुक में दिखाई दी रही है जिस भी फिल्म में प्रभास होते हैं वो फिल्म ऐसे ही नजर आती है जैसे कि सिर्फ प्रभास के लिए मी बनी हो लेकिन सलार फिल्म से प्रभास का रिष्टा ऐसे ही इतनी आसानी से नहीं जुडा ऐसा ही कुछ हुआ कि जब दिरेक्टर प्रशांत नील के साथ सनार फिल्म को लेकर उनकी पहली पसंद उनके फेवरिट रॉकी भाई यानि की सूपर्स्टार यश थे लेकिन यश को फिल्म की कहानी में कुछ दम नपर नहीं आया इसलिए यश ने खुद इस फिल्म के लिए दिरेक्टर को सज्जेस्ट किया, बाद में खबर आई लिए प्रॉशंत नील यश के बाद अगजर निजर को साथ ये फिल्म बनाना पसंद करते हैं तो प्रभास ही थे जब प्रभास को फिल्म के सूनाइए गई तो उननों ने तुरन हाँ कह दिया, प्रभास को फिल्म के अग्रेसिव नहीं है काफी लंबा समय लगा दूरों में से एक को फिल्म के लिए तूर करने में पहले लंबा टाइम यश के साथ और बार में प्रभास के साथ हाला कि खबरे आई थी कि प्रशांत नील का इरारा था कि दोनों स्टार्स को इस फिल्म में लाया जा सके जिस को फाइनली प्रभास के साथ शूट किया गया अब काफी लंबी प्लानिंग है प्रशांत नील की जब दो ही सूपरस्टार की पाइपलाइन सभी सूपर मेगा बजट फिल्म रिलीज हो जाएंगी उसके बाद दोनों को साथ में लाकर एक और हाई बजट प्लानिंग या फ इंडियन फिल्म इंडास्ट्री की इन दिनों बड़ी फिल्मों में छिड़ गई है जन्ग हाला कि ये एक फ्रेंड़ी कंप्रिटिशन है लेकिन फिर भी ये देखना बहुत इंट्रस्टिंग होने वाला है कि इन दोनों फिल्मों में से इस खमास्तान रेस का बादशा कॉ इन फिल्मों को पार ले जाकर कौनसी फिल्म बॉक्स ऑफिस में ज्यादा बड़ा धमाका करती है यही होगे इस पिक्चर की अचीवमेंट सबसे पहले हम सिमिलारिटी की बात करें तो दोनों ही फिल्मों को प्रिशांत नील ने डिरेक्ट किया है वैसे तो प्रिशांत नील साउथ इंडियन फिल्म इंडास्ट्री में काफी समय से ही मूवीज बना रहे है लेकिन केजएफ चाप्टर वन के साथ जो बॉम बॉनों ने फोड़ा है वही से प्रिशांत नील को सब इतना ज्यादा पसंद करने लगे है इस वज़े से केजएफ चाप्टर 2 के लिए भी लोग दिवानों की तरह इंतिजार कर रहे है लेकिन इस रेस में अब एक और फिल्म ने अपना नाम लिखवा दिया है जो है सलार सलार भी प्रिशांत नीलवारा डिरेक्टर फिल्म है और ये भी एक वज़ा है कि लोग इन दोनों मूवीज को कंपैर कर रहे हैं दोनों के सिमिलारिटीज में भुवन गौड़ा का भी नाम आता है भुवन गौड़ा सलार और केजएफ फिल्म सीरीज के सिनेमाटोग्राफर है इस गौड़ा को बहुत तारीफे मिली और सलार में भी भुवन गौड़ा ही सिनेमाटोग्राफी करने वाले हैं बाद सिर्फ यही खतम नहीं होती क्योंकि सिमिलारिटीज की लिस्ट में प्रड़क्शन हाउस भी शामिल है केजएफ चाप्र टू और सलार दोनों को ही होमले प इसाइटिंग होगा इन दोनों फिल्मों की तूला करने का एक और बहुत बड़ा कारण ये भी है कि साउथ इंडियान फिल्म इंडास्री के दो बड़े सितारे इन दोनों फिल्मों के लीड आक्टर है केजएफ चाप्टर टू में हमें देखने वाले है यश वही सलार में प्रभार और इन दोनों को ही आक्शन अवतार में देखना काफी इंट्रस्टिंग होने वाला है अब इन दोनों फिल्मों में ये हल्दी कंपेटिशन वाली रेस में जीत किसकी होगी ये देखना बहुत इंट्रस्टिंग होने वाला है तो उसे के प्रभास के किरदारों के साथ क्या उनके असल स्वभाव का कोई मेल है प्रभास रियल लाइफ में कैसे हैं इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी हमारे इस वीडियो में तो लास्ट तरवने रहे हमारे साथ इंडियन सिनेमा के डालिंग प्रभास की फिल्मों के बारे में तो हम काफी चर्चा कर चुके हैं उन्होंने आज तक क्या क्या फिल्में की हैं कौन कौन सी फिल्मों में अपने धमाकेदार आक्शन की बतौलत लोगों का दिल जीता है इन सब बातों पर हम अकसर ही आप तक ज जो बात आप लोग नहीं जानते हैं वो है प्रभास का असल स्वभाव आकर कैसा है वो रियल लाइफ में किस तरीके के इंसान है आज हम इस वीडियो में इसी पर कुछ खास चर्चा करने वाले हैं तो वीडियो को अंत तक देखना ना भूले प्रभास ने अपने आक्टिं करियर की शुर्वात तेलगू आक्शिन ड्रामा फिल्म इश्वर के साथ की थी के बाद प्रभास को अच्छा खासा रिस्पॉंस मिला था इसके बाद हमारे प्रभास ने कई फिल्मों में काम भी किया और ओर्डियंस का दिर जीते गए इन तमाम फिल्मों में एक चीज होता है और वो है उनका आक्शिन सीक्वेंस प्रभास ने अभी तक सिर्फ एक रोमांटिक फिल्म की है और वो है डार्लिंग जो की 2010 में रिलेज हुई थी और इस फिल्म में प्रभास के साथ काजन अगरवार नजर आई थी प्रभास के फिल्मों की हिस्ट्री देखे तो उ प्रभास की पहचान की जाए तो दोस्तों एक वॉयलेंट किस्म के इंसान के रूफ में नजर आते हैं लेकिन असल जिंदगी में प्रभास बेहत शाय, शांत और तीस फिल्मों व्यक्ति हैं वो काफी शांत स्वभाब के और साथ इंट्रोवर्ट माने जाते हैं अई लोग जिनके साथ प्रभास ने काम किया है उनका कहना है कि प्रभास जादा बात नहीं करते हैं वो सिर्फ अपने काम से मतलब रखते हैं सेट पर आते हैं काम करते हैं और वापत अपने घर को चले जाते हैं तो दोस्तों कंक्लूशन तो कुछ यही निकला कि प्रभास रियल इसमें एक शांत व्यभार के व्यक्ति हैं शायद इसी वज़े से लोग उने इतना पसंड भी करते हैं तो चलिए ये कर ली हमने प्रभास के स्वभाव के बारे में कुछ खास चरचा हम उमीद करेंगी कि प्रभास की हर फिल्म को लोग उतना ही प्यार दे जैसा प्यार उनको कैसे हुआ टीम का मेजर एक्सिडेंट किस खास लोकेशन पर हो रही है फिल्म की शूटिंग, किसने संभाली है फिल्म के वीजुल्स की जिम्मेदारी हेलो दोस्तो मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ बॉलिक रैड स्टूडियोज में इन दिनों फिल्म सलार के बारे में दर्शकों के रियक्शन आना शुरू हो चुके हैं जब से पोस्टर और ट्रेलर आ चुका है और लोग अपनी राय बता रहे हैं सबसे काफी ज़्यादा पसंद आया है प्रभास का ये अंदाज तो चलिए आज उस पर ही कुछ खास बाते करते हैं वैसे देखा जाये तो सलार का किरदार प्रभास के लिए काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि उनकी नजर में ये किरदार निभाना काफी मुश्किल है प्रभास इस फिल्म में गैंस्टर के लीडर का किरदार निभा रहे हैं और आगे जाकर उनकी काफी दुश्मनों से भी लड़ाई होने वाली है पूरे फिल्म में उन्होंने फुल कॉन्विडेंस के साथ खुद के किरदार को पेश किया है उनके साथ सस्पेंस बढ़ाने आ रही है एक्टरेस शुरूती हसन और साथ ही एक्टर जगपती बाबू जिनका इस दुश्मनीक से एक खास कनेक्शन है फिल्म की शूटिंग के लिए डारेक्टर प्रशांत नीन ने तेलंगाना की एक खास जगप चुनी है जिसका नाम है गोदावरी खनी वैसे पूरी शूटिंग वहीं पर हुई है इसके बारे में कोई पक्की खबर नहीं है पर फिल्म के एक्शन सीन्स वहीं शूट किये गए हैं हाइवे पर यूटर लेते हुए ये हादसा हुआ था उसके बाद डायरेक्टर और टीम ने सावधानी से सारी सिच्वेशन को हैंडल किया देखा आपने एक टीम मेंबर की महनत फिल्म को कामियाब बनाने में कितनी मदद करती है इसके साथ मुश्किल एक्शन सीन करते ये कैमरा उसका आइना होता है ट्रेलर हो या पूरी फिल्म कैमरे में कैप्चर की गई हर चीज परदे पर शांदार दिखाए देती है और इसलिए हर फिल्म के सिनेमेटोग्राफर काफी एहम भूमिका निभाते हैं अब इस फिल्म को ही ले लीजिए मशहूर सिनेमेटोग प्रेटोग्राफर भूवन गौडा ने कहानी को शांदार विज्वल्स और टेकनीक्स के साथ पेश करने का काम किया है उन्होंने फिल्म केजी एफ और केजी एफ टू के बाद अब सालार की जिम्मेदारी भी ली है और ट्रेलर ने तो साबित कर ही दिया कि पूरे फिल्म क कितने ट्रेंट्स देखने को मिलेंगे तब तो बड़ा हंगामा होने वाला है। अब बारी आती है रिलीज डेट को जानने की। तो फिल्म इस साल 14 अप्रेल को रिलीज होने वाली है। इसलिए तयार हो जाए। सूपर पैक प्रफॉर्मेंस देखने के लिए। क्या सलार दर्शकों के एक्सपेक्टेशन्स पर खरी उतर पाएगी। राये बताए हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर। अगर आपको ये वीडि़ों प्रफॉर्मेंस देखने के लिए। गायल शेर की सांसें उसकी तहार से गी ज्यादा भ्यानक होगी। प्रभास के जितनी भी फांसें उन सब के लिए खुश खबरी है। आपका रबल स्टार अपनी फिल्म सालार को लेकर जल्दी आपके सामने आने वाला है। फिल्म का ट्रीलर और पोस्टर जोरो शोरो सी वाइरल हो रहा है। लोग इससे बार-बार देख रही हैं सिर्फ प्रभास का दाशिंग लोक देखने के लिए। वैसे तो उनकी फैन फॉलोईंग में बच्चे से लीका सीनिय सिटिजन तक सब लोग शामिल है। और इसके लिए उनकी ट्रीलर को लोगों ने काफी सारा प्यार भी दिया। प्रभास सालार नाम का मुख्य किरदार निम्भाते नज़र आएंगे। इस किरदार पर उन्हें काफी ज्यादा मेहनत भी करनी पड़ी। उनका किरदार थोड़ा अलग है क्योंकि ये सस्पेंस के साथ-साथ आक्शिन का भी तड़काल लगाने वाला है। अब उसी के लिए अउनों ने अपने लोग और किरदार पर काफी ज्यादा काम किया है। फिल्म में वो किसी तुर्वाने बदले को पूरा करते, दुश्मनों का परदफार्श करते नज़र आएंगे। शुर्दी असर इसमें आध्या नाम का किरदार निमाएंगे और इनकी जोड़ी के साथ-साथ हमें दिखेंगे सीनियर आक्टर जगपती बाबु, प्रकाश राज, मदुगुरुस्वामी और इस्वरी राओ। इतना ज्यादा प्यार मिल रहा है जिससे साफ-साफ पता चलता है कि फिल्म ब्लॉग बस्टर होने वाली है। पर आपको एक बात बताएं, ये कर्णर तेल्गो फिल्म है और जब इसका पोस्टर रूइल किया गया था, तब कर्णर ओडियंस में काफी नाराजगी जताई सोचल मेडिया पर कुछ लोगों ने अपनी राय दी थी, उसमें लिखा था कि प्रबास हमें कभी पसंद है, पर हम चौनते थे कि कर्णर इंडस्ट्री कभी कोई आक्टर इसमें काम करें, क्योंकि अभी इंडस्ट्री भी किसी से पीछे नहीं रहे। राज मॉली जैसे सबसे उचा करने वारा सुपरस्टार यश को ये मौका मिलना चाहिए था, क्योंकि उन्होंने इंडस्ट्री कॉलब पहचान दी है, लोग उनको लेकाई काफी ज्यादे इमोशनल है, ये तूप दिखी रहा है, पर इसका मितलब ये नहीं कि उत्रभास से तम प्यार करते है वहीं उनके दिल से परीब है, और अब माहौल थोड़ा चेंज होती नजना रहा है, और सब काफी अच्छा रिस्पॉंस भी दे रही है, अब अगर राज मौली के नाम आ चुका है, तो उन पर भी कुछ बाते रह लेते हैं, इस फिल्म के डारेक्टर प्रशांत नील भी कि अलार और केजी अब चाप्टर टू को एक साथ एक दिन रिलीस करने का बड़ा फैसलाउन होनी किया है, जो कि एक काफी दमदार आक्षिन हो सकता है, केजी अब भी बहु बले के टककर की ये फिल्म थी, इतनी तगडी फिल्में और जिसमें अभी प्रमास भी शामिल हुए अब आपको क्या लगता है कि प्रशांद राज मोली से आपको क्या लगता है कि अब भी तैक काले लगाना नहीं जानता, वो कभी तरक्टी नहीं बाता क्यों है फिल्म के स्टार कास्ट अन्यूजल चॉइस फिल्म के लिए कीजिए तू के बाद आप जो सबसे बड़े प्रोजेक्ट पर प्रशान्थ नील काम कर रही है वो है फिल्म सालाथ जिसमें प्रभास इस बार एक ग्रेशेड क्यारेक्टर करते नज़र आएंगे ऐसे में इस फिल्म में दमदार कलाकार काम करते नज़र आएंगे जैसे बाहु बली प्रभाद, जर्गबदी बावु, शुतिहसेन और साइचन लेकिन आनोखी बात यह है कि जारेक्टर इस बार सभी को एक नय किरदार में एक दम अलग जेनरी की कार्टिव्स में पेश करने जैसे हम पहले भी बता चुके हैं कि प्रभाद जिनका नाम फिल्म में सालार होने वाला है और उनकी ये किरदार पर फिल्म का टाइजल रखा गया है, सभी प्रभाद को पहले योध्धा, कॉमेडी रोल्स और आक्शिन ड्रामा जैसे फिल्मों में देख चुके हैं, लेकि साही चन ने अपनी कई फिल्में जैसे फिदा, साही रोड, कॉन्डा पॉलम से लाइव लाइट बतोरी और कीजिव डारेक्टिर उनको बिल्कुल हट कर एक खलनाया के रूपे पेश करेंगे, वहीं जो अपने आप में काफी चालेंजिंग काम होने वाला है, ऐसे भी कई योगों को फिल्म की एक सिर्प्राइजिंग स्टार क्रास्ट काफी इंट्रेस्टिंग लग रही है, तो कई लोगों को ये एक बड़ा अदूस्त लग रहा है, क्योंकि नो डाउट साही चन एक भैतरीन आर्टिस्ट है, लेकिन उने अभी तक कोई भी एवल क्यारेक्टर नहीं प्ले किया है, इसमें इतने बड़े प्रोजिक में उनका ये प्ले करना एक जोखिंग का काम है, इसमें प्रिडिक करना सही नहीं होगा, क्योंकि बाहुबली से पहले भी किसी को थोड़ी पता था कि प्रभास आज एक प्यारेन्य स्टार बन जाएंगे, तो दीखते हैं जब 14 ते इप्रेंट 2022 को ये फिल्म बड़े परदे परदे हैं, गायल हेर की सांसे, उसकी पहार से भी ज्यादा भयानक होगी, ये फिल्म कहा शूट हो रहे है, फिल्म कब रिलीज होगी, अब इस फिल्म में कौन कौन है, अकसर लोग बॉलिवुड सिनमा ज्यादा प्रिफर करते हैं, पर पिछले कुछ सालों ने, रीजिनल सिनमा ने जो धमाके मचवाएं हैं, वो अलग ही लेवल के हैं, ऐसा तो आज ता कोई बॉलिवुड मूवी कभी नहीं कर पाई, जैसा बाहु बली और केज ये जैसी मूवीज ने पूरे फिल्म इंडस्ट्री को फिला के रख दिया, ऐसे फिल्म ने साबत करके रख दिया कि तमल, तेलगू और कंणर फिल्म इंडस्ट्री भी बॉलिवुड पर भारी पढ़ सकती है, क्या आप कीजिये पर बाहु बली जैसे फिल्मों का जादू तो बारा से दीखना पसंद करेंगे। प्रभास में एससराज मॉली द्वारा डारेक्ट की गई फिल्म बाहु बली से लोगों का दिल जीता है, अब इस फिल्म को पूरे इंडिया में तमिल और तेलगू के साथ आठ भाशाओं में डब किया गया है, जैसे की मल्यालम, हिंदी, जापनीज, चाइनीज, प्रेंच जर्मन, टाइवानीज, और स्पैनिश में रिलीस किया गया था, हिंदी में डबिंग शरत कील कर द्वारा की गई थी, तो ऐसे ही सालार को भी डब किया जाएगा, अगर हां तो किन-किन भाशाओं में डबिंग होगी? जी हाँ, बता दी, ये फिल्म पाच भाशाओं में शॉट की गई थी, जो की है कन्यडा, तेल्गू, तमिल, हिंदी और मल्यालम, जहां तक इस फिल्म की डारेक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को डारेक्ट और लिखा है किसी और ने नहीं, बलकि प्रशांद नील ने, जिन्होंने उग्राम और की जीएफज जैसी फिल्म में डारेक्ट की हैं, अब इस फिल्म को म्यूजिक कंपोजर रावी बसरूर ने किया है और جिन्होंने की जीएफ का भी म्यूजिक कंपोज किया था, سिनेमाटो ग्राफिक को भुवन गउड़ा हांडल कर रही हैं और इ इससे रिलीस कर रहे हैं बाई यूनिवर्स फॉक्स स्टूडियों से पहला लोग बहुत ही धमाकिदा है। इसमें माना जा रहा है कि प्रभास इसमें सालार बनेंगे जो एक सेवियर और फाइटर कर रोल प्ले करते नजर आएंगे। जहां तक और लोगों की बात कीचाए इस मूवी में शृती हसन है जो की इस मूवी की लीटिंग लीडी आध्या के रूप में नजर आएंगे। इस फिल्म में ग्रे और वाइट कारेक्टर्स होंगे। बता दे राजमानार जो एक विलेन होंगे जिसका रोल जकपती बाबूर ने भाएंगे। ये भी माहा जाता है कि उनका प्रभास साथ पहला कोलाब होगा और इस फिल्म की शूटिंग जानुवरी 2021 से स्टार्ट हो गई थी जिसके इंफोमेशन खुद बाहुबली ने अपने इंस्टा पेज पर शेयर करकर दी थी। ये फिल्म फुल और आक्शन मुवी होगी जिसमें वाइलेंस और खुल खराबे के सीन्स कोट-कोट की भरे होगे। अब ओडियंस के लिए सबसे खुशे की बात ये है कि ये फिल्म कोई रीजिनल फिल्म के नाम से नहीं बलकि इंडियन फिल्म के नाम से रुलीज हुई है। इसका मतलब ये है कि ये फिल्म बहुत सारे इंग्यन लांग्विजस में आएगी जिससे लांग्वजगार्य जैसी प्रॉब्लम्स ओडियंस को नहीं होगी और वो आराम जे कॉंटेंट बीस्ट फिल्मी देख सकते हैं सालार के स्टम सीक्वेंसेज गुदा विरखानी तलंगरा में शूट किये गए हैं मेकल्स ने सालार के लिए बहुत बड़ा सेट बनाया है खमाम और गोवार्दिकानी में जहां पर फिल्म के रिदाक्शन फाइट सीक्वेंस शूट हुआ है फिल्म के कुछ सिक्वेंसेज हाइगराबाद में भी शूट किये गए हैं जिसके लिए प्रभास ने महुरत पूजा भी रखवाई थी महुरत पूजा के बारे में कहते हुए प्रभास ने लिखा पूजार के लिए मैं बहुत जादा एक्साइटेड हूँ जिसके बाद मैं हाइगरबाद में शूटिंग स्टार्ट कर सकता हूँ और अपना पहला लुक्स फार्म को दिखा सकता हूँ सालार के एक शूटिंग वीडियो लीग हुई है जसमें प्रभास एक intense action scene शूट करते नज़र आ रहे हैं अब इस leaked वीडियो में प्रभास हाथ में गन पकड़ी नज़र आ रहे हैं गन से निकली गोलियां मों अपने दुश्मनों को मार रहे हैं ऐसा भी मान जा रहा है कि intense action sequence की वजह से प्रभास धंग से सो नहीं पारें ऐसा कहा जा रहा है कि hero के action sequences राद भर शूट होते हैं ताकि villain के scenes दिन में शूट हो पाए जहां तक सालार की female lead की बात की जाए तो शूटी हसन की जरंदन के मौके पर एक poster शेयर करते हुए meakers ने फिल्म को प्रशांत नील ने विटर पर लिखते हुए कहा जब शूटी से उनके character के बारे में पूछा गया तो नो ने reply दिया और कहा अधी कुछ भी कहना impossible है पर इस फिल्म में मेरा कोई action sequence नहीं होगा हाला कि ये film full on action scene भरी है जहां तक उस poster की बात की जाये तो आध्या याने शूटी ने एक simple brown कृत और silver oxidized earrings पहने है जिसमें वो काफी सुन्दर लग रही है अब इस movie के villain राजमा नारोर्फ जगपती बाबू को पोस्टर भी किसी से कम नहीं ब्लाक और वाइट पोस्टर में वो बहुत ही fierce लग रहे हैं और साथ ही में उन्होंने silver color की septum nose ring पहनी हुई है जो उन्हें और भी strong and powerful look दे दिये कहा जाता है कि ये film 14 April 2020 गायल जीर की सासे की दखाड से की ज्यादा भ्याना इसा नाकाम्यावी को कहले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता झाल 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 किस अंदास में नजर आए हैं प्रबास इस film से जुड़ी वीडियो में क्या अशुरती दिखाए देंगी action scenes करते हुए नमस्कार एकबार फिर्जाब सभी का स्वागत है बॉलिग्राप स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनिश्का त्यागी दोस्तों साल 14 अपरेल को रिलीज होने वाले फिर्म सलार काफी चर्चा में है फिर्म के ट्रेलर को भी काफी ज़दा पसंद किया गया है साथ ही प्रबास के फांस तो काफी excited हैं ही इस फिर्म को लेकर और उनकी excitement को वो comments में जाहर भी कर रही है बैसे प्रबास तो इन दिनों आने वाले फिल्मों की शूटिंग में बिजी है पर उन्हें इस बात की बिल्कुल भी ख़बर नहीं होगी कि उनके फांस कितनी बेसबरी से इंतजार कर रही है उनकी आने वाले फिल्म्स का अब दोस्तों आपको बता देगी एक राइवल स्टोरी होगी जिसमें प्रभास सलार नाम का किरदार नेभाते हुए एक डाशिंग राइवल का अंदाज दिखाएंगे उनके साथ फिम का हिस्सा बनेंगी शूटि हसन जिनके किरदार के बारे में अभी तक कोई ख़बर नहीं आई है पर उनका अभी इस राइवल स्टोरी में खास कनेक्शन होगा शूटि जितनी खूबसूरत है उतनी ही टालेंटिर है उन्हें टलगू टमल से लेकर सारी भाशाय आती है उन्हें चालेंजिंग की से करना पसंद है उन्होंने अलू अरजुन के साथ भी काम किया है जिनके डाउन स्टेप्स को माच कर पाना काफी मुश्किल है पर दोस्तो शूटि इसमें भी पीचे नहीं रही अब वो आक्शन में पीचे नहीं रहना चाहती है इस फिल्म से उनका एक अलग अफ्तार देखनी को मिलेगा और वो आक्शन सीन्स करते हुए नसर आने वाली है दोस्तो खबर तो ये भी आ रही थी कि उनके लिए उन्होंने ट्रेनिंग बिली है कोई भी फिसिकल इंजरी ना हो इसके लिए पहले उन्हें अच्छे से मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग दी गई थी और अब ये देखना काफी इंट्रास्टिंग होने वाला है कि शुर्दी आक्शन करते हुए बड़े पड़े पर कैसे दिखेंगे दोस्तों आपको बता दे कि कलाकारों के फीस को लेकर भी लोगों के दिमाग में काफी सवाल है प्रभास फिल्म के में फेस है और बाहु बली के बाद तो उनका क्रेज और भी जादा बढ़ गया है काफे फिल्मेकर्स और प्रेड्यूसर्स उनके एक जलक के लिए तगड़ा अमाउंट आफर कर रहे है अब दोस्तों खबर तो ये भी आ रही थी कि प्रभास ने इस फिल्म के लिए 80-100 करोड तक रुपे लिये है फिल्म के प्रफिट में भी उन्हें इससा मिल सकता है पर अभी इसका फैसला होना बाकी है तो देखी फिल्में दुनिया में प्रभास की मांग कैसे पूरी की जा रही है पर दोस्तों ये तो सही है कि प्रभास जितना डिमान करते हैं उतना मसाला भी देते हैं वैसे फिल्म की शूटिंग पूरी हो चुकी है पर उसकी मेकिंग वीडियो अभी वारल हो रहे हैं। पोस्टर में प्रभास जिस गेट अप में दिखाई दे रहे हैं उसी वक्त का ये वीडियो है। जिसमें उनकी डिरेक्टर पर शान निल उन्हें सीन समझा रही है। वहाँ पर एक शानदार बाइक भी खड़ी है तो शारती प्रभास की एंट्री का सीन हो सकता है। अब क्या फिल्म कलाकारों के फीस से जादा कमाई कर पाएगी। अब आपकी क्या राय है इस पर हमें अपनी राय कॉमेंस में जरूर बताएगा। कैसे जगपत्थी बाबू बने हीरो से विलन। राजा मनार पर क्यूं है सबकी नजरें। हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है बॉली ग्राद स्टूडियोस में। कर्नल फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू करने जा रहे हैं प्रभास। इन दिनों शूटिंग के कुछ आखरी हिस्सों से व्यस्त है। चारो तरफ से प्रभास, प्रभास और प्रभास ही नजर आ रहे हैं। इनकी एक फिल्म का ट्रेलर देखने के बाद दूसरी फिल्म का एलान हो जाता है। जिसे धेर सारे व्यूज मिलते हैं। क्या प्रभास को पता भी होगा उनके फैंस कितने दिवाने हैं उनकी एक जहलक देखने के लिए। जब से सालार का ट्रेलर और पोस्टर रेलीज हुआ है, फैंस की खुश्यों का ठिकाना ही नहीं। सालार एक अक्शन सस्पेंस फिल्म है, फिल्म की पॉपुलारिटी बढ़ चुकी है फिल्म के ट्रेलर से ही। अब देखे कवर अच्छा हो तो किताब पढ़ने की एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। वैसे आपको बता दे कि फिल्म में प्रभास सालार की भूमी का निभाते नजर आएंगे। उनके साथ दिखेंगी साउथ फिल्म इंडस्ट्री की मशूर हसीना शूती हसन और तेलिगू फिल्म इंडस्ट्री के मशूर अक्टर जगपती बागू। फिल्म में और भी कलाकार काफी अच्छी भूमी का निभाते हुए नजर आएंगे। फिल्म की कहानी काफी जबरदस्ट होने वाली है क्योंकि इसमें काफी सस्पेंस दिख रहा है। किसी से बदला लेने की जंग उसके बीच होने वाला हाई वोल्टेज ड्रामा और हंगामा और दुश्मनों से लड़ाई ये फिल्म की खासियत होगी। कहानी को ज्यादा रिवील भी नहीं किया गया क्योंकि वही तो असली मसाला है। फैंस के बीच काफी चर्चा हो रही है इस बात को लेकर की आखिर में राजा मनार कौन है। आपके लिए बता दे कि राजा मनार का किरदार निभाने वाले हैं जगपती। जी हाँ क्योंकि एक पोस्टर रिलीज हुआ था जिसमें ये साफ दिखाई देता है कि राजा मनार मतलब जगपती बाबू जो फिल्म की कहानी को अलग रंग देने वाले हैं। ये फिल्म के विलन है या फिर प्रभास के पिता इसके बारे में काफी कनफ्यूजन हो रहा है। पर शायद मेकर्स चाते हैं कि ये कनफ्यूजन ऐसे ही बना रहे ताकि दर्शको की एकसाइटमेंट बढ़ सके। वैसे जगो भाई अपने किरदार से काफी खुश हैं पर उनके फैंस को ये जानने में काफी इंटरस्ट है कि वो ज्याद अतर फिल्मों में विलन का किरदार निभाते हुए नजर क्यों आते हैं। क्योंकि काफी लोग ये सोच रहे हैं कि वो कहानी के विलन हो सकते हैं अभी तक इस बात पर कोई भी पक्की खबर नहीं आई उन्होंने सपोर्टिंग आक्टर से लेकर आक्टर का सफर शुरू किया पर एक फिल्म में उन्होंने विलन का किरदार निभाते हुए दर्शों को की दिलों को छूली और जिसकी वज़ा से उन्हें काफी सारे विलन के ओफर्स आने लगे फिर एक के बाद एक वही किरदार निभाते हुए उनकी इमेज राउटी विलन की होगे वैसे खबरों के अनुसार प्रभास की आने वाली फिल्म राधे शाम में वो फिर से एक बार प्रभास के साथ नज़र आएंगे तो प्रभास और उनकी टीम बॉक्स ओफिस पर जलवा दिखाएंगे हुआ है किस ने किया शूटिंग की वीडियो को लिख प्रभास क्यूं कर रहे हैं जगु भाई की तारीव हेलो दोस्तों आम सबी का स्वागत है बॉली गराज स्टूडियोज में